प्रतिनिधि राजनैतिक विचारक रिप्रेजेंटेटिव पॉलिटिकल थिंकर्स अध्याय एक, प्लेटो। प्लेटो के द्वारा जब तक दार्शनिक राजा न बन जाए या राजाओं और युवराजों में दर्शन की भावना और शक्ति न आ जाए और राजनीतिक महानता तथा बुद्धिमत्ता एक में न मिल जाए और वह साधारण मनुष्य जो कि इनमें से केवल किसी एक गुण को दूसरे की पूर्ण रूप से अवहेलना करते हुए प्राप्त करने की चेष्टा करते हैं, अलग हट जाने के लिए विवश न कर दिए जाएँ, तब तक नगर राज्य बुराइयों से मुक्त नहीं हो सकते और न ही जैसा कि मेरा विश्वास है, संपूर्ण मानव जाति को शांति प्राप्त हो सकती है। Footnote one Until philosophers are kings or the kings and princes of this world have the spirit and power of philosophy and political greatness and wisdom meets in one and those commoner creatures who pursue either to the exclusion of the other are compelled to stand aside. Cities will never have rest from evils, no, nor the human race, as I believe. By Jowett's translation, The Republic of Plato, Book 5, 473, page 203. Note completed. प्लेटो दर्शन शास्त्र और राजनीतिक चिंतन का प्रथम प्रवर्तक। प्लेटो पाश्चात्य जगत का प्रथम राजनीतिक दार्शनिक है, क्योंकि उससे पहले पश्चिम में किसी ने भी राजनीतिक दर्शन का क्रमबद्ध रूप में प्रतिपादन नहीं किया है। प्लेटो के संबंध में इससे भी अधिक महत्वपूर्ण तथ्य ये है कि उसका राजनीतिक दर्शन मानवता के लिए अमर संदेश है। उसका ये कथन कि राज्य मानव का ही प्रतिरूप है और जिस प्रकार एक आदर्श मानव में सत, रज तथा तम गुणों का मेल होना चाहिए, उसी प्रकार एक आदर्श राज्य में इन तीनों गुणों का सामंजस्य और सतोगुण की अन्य गुणों पर प्रधानता होनी चाहिए। एक शाश्वत सत्य है। इसी प्रकार प्लेटो का ये विश्वास है कि शासन सत्ता केवल उन लोगों के हाथों में होनी चाहिए जो आर्थिक स्वार्थों से निर्लिप्त तथा इहलौकिक आकर्षणों से परे हो। अमर संदेश है जो आज भी उतना ही सत्य है जितना कि उस समय था। जीवन परिचय। पश्चिमी जगत के इस अमर दार्शनिक प्लेटो का जन्म एथेंस के एक कुलीन परिवार में 428 ईस्वी पूर्व में हुआ। उसका पिता अरिस्तोना एथेंस के अंतिम सम्राट कार्ड्रस के वंश में हुआ था और उसकी माता एथेंस के प्रसिद्ध स्मृतिकार सोलन के घराने की थी। उसे उच्च कुल, वैभव अद्वितीय सौंदर्य, शारीरिक स्वास्थ्य, प्रखर बुद्धि और सभी प्रकार का सौभाग्य प्राप्त था। उसका वास्तविक नाम अरिस्तोक्लीस था, किंतु उसके खूब भरे हुए चौड़े कंधों के कारण उसके व्यायाम शिक्षक ने उसे प्लेटो नाम दिया और कालांतर में यही नाम प्रसिद्ध हो गया। प्लेटो को प्रारंभिक शिक्षा के बाद 20 वर्ष की अवस्था में सुकरात के विद्यालय में भेज दिया गया, जहाँ आठ वर्ष तक सुकरात के चरणों में बैठकर उसने ज्ञानार्जन किया। ऐसा प्रतीत होता है कि कुलीन वर्ग में उत्पन्न होने के कारण तत्कालीन स्थिति के आधार पर उसकी स्वाभाविक इच्छा एथेंस में राजनीतिक जीवन अपनाने की थी। किंतु उसके प्रिय गुरु और उसकी दृष्टि में विश्व के श्रेष्ठतम मानव सुकरात को जब तीन सौ निन्यानवे ईस्वी पूर्व में मृत्यु दंड मिला, फुटनोट टू, एथेंस के शासकों ने सुकरात पर यह आरोप लगाकर मृत्यु दंड दिया था कि उसने युवकों को राज्य के विरुद्ध भड़काया है और कानूनों का उल्लंघन किया है। सुकरात की मृत्यु के समय प्लेटो की आयु 28 वर्ष की थी। नोट कंप्लीटेड। तो इस घटना का उसके जीवन पर ऐसा आघात लगा कि उसने अपनी सारी योजनाएँ परिवर्तित कर दी और एक दार्शनिक जीवन को अपना लिया। फोस्टर के शब्दों में प्लेटो के जीवन में मोड़ 399 ईस्वी में आया, जबकि वे 28 वर्ष का था। प्लेटो के समस्त चिंतन पर सुकरात का सबसे अधिक प्रभाव है। इस संबंध में मैक्सी ने लिखा है कि प्लेटो में सुकरात पुनः जीवित हो गया है। Footnote one In Plato Socrates lived again. In Plato Socrates lived again by Maxie Chester, Political Philosophies, page 39. पृष्ठ संख्या दो। सुकरात की मृत्यु के बाद प्लेटो एथेंस में अधिक दिनों तक न रह सका और सर्वोत्तम शासन प्रणाली की खोज में अगले बारह वर्षों तक मिस्र, इटली और यूनान के नगरों का भ्रमण करता रहा। ऐसा समझा जाता है कि इन दिनों उसने गंगा के तट तक भारत की यात्रा भी की थी। इसी काल में वह सिसली भी गया और सिसली के सिराक्यूज राज्य में उसकी भेंट दियोन फुटनोट टू दियोन दियोनिसियम प्रथम का साला था। नोट कंप्लीटेड। नामक एक अत्यंत सुसंस्कृत व्यक्ति एवं वहाँ का राजा दियोनिसियम प्रथम से हुई। एक युग बीत जाने पर पितृभूमि के प्रेम ने प्लेटो को फिर सताया और वे एथेंस लौट आया। सुकरात की मृत्यु के ठीक ग्यारह वर्ष बाद विदेश यात्रा से लौटकर प्लेटो ने 388 ईस्वी पूर्व में एक शिक्षणालय खोला। यही प्लेटो की वे प्रसिद्ध अकादमी, एकेडमी या शिक्षण संस्था थी जिसे यूरोप का प्रथम विश्वविद्यालय कहा जा सकता है। उसने अपने जीवन के शेष उनचास वर्ष एक दार्शनिक और अध्यापक के रूप में यहीं बिताए। इस अकादमी में राजनीति, कानून और दर्शन सभी विषयों की शिक्षा की व्यवस्था थी, किंतु गणित शास्त्र और ज्यामिति की शिक्षा को प्रधानता प्राप्त थी। इस शिक्षणालय के प्रवेश द्वार पर ये शब्द अंकित थे Let no man ignorant of geometry enter here. तीन सौ सड़सठ ईस्वी पूर्व में दियोनिसियस प्रथम की मृत्यु हुई और उसका पुत्र दियोनिसियस द्वितीय राजगद्दी पर बैठा। इसी समय उसे दियोन से संदेश मिला कि दार्शनिक राजा के सिद्धांत को व्यवहारिक रूप प्रदान करने का अवसर आ गया है। इसमें निश्चित रूप से बड़ी संभावनाएँ निहित थी, इसलिए वे सिराक्यूज गया। प्लेटो वहाँ कुछ समय तक रहा, किंतु उसे विशेष सफलता नहीं मिली। इसी समय दियोनिसियस ने दियोन को सिराक्यूज से निर्वासित कर दिया। अतः दियोन के प्रश्न को लेकर दोनों के बीच एक विवाद उत्पन्न हो गया और प्लेटो तीन सौ छियासठ ईस्वी पूर्व में एथेंस लौट आया। इस प्रकार दार्शनिक राजा के सिद्धांत को क्रियात्मक रूप प्रदान करने में उसे सफलता नहीं मिली। इक्यासी वर्ष की आयु में तीन सौ सैंतालीस ईस्वी पूर्व अपने पीछे अरस्तु आदि सैकड़ों शिष्यों को छोड़कर ये अमर दार्शनिक मृत्यु की गोद में सो गया। प्लेटो के संवाद, डायलॉग्स ऑफ़ प्लेटो। प्लेटो के सभी ग्रंथ प्रश्नोत्तर रूप में संवाद या वार्तालाप की शैली में लिखे हुए होने के कारण उन्हें संवाद कहा जाता है। प्लेटो ने इस प्रकार के छत्तीस संवाद लिखे हैं। उसके राजनीतिक विचारों का ज्ञान प्राप्त करने के लिए हमें प्रधानतः रिपब्लिक, स्टेट्समैन और लॉज की ओर ही देखना चाहिए। यद्यपि अपोलॉजी और क्रेटो में भी व्यक्ति और राज्य के पारस्परिक संबंधों की कुछ चर्चा हुई है। उसका सबसे प्रमुख ग्रंथ या संवाद जिसने उसकी कीर्ति को अमर बनाया रिपब्लिक ही है। प्लेटो एक श्रेष्ठ कवि, नाटककार और साहित्यकार था। उसने गूढ़ गंभीर दार्शनिक विषयों को संवादों के माध्यम से ऐसे नाटकीय और सजीव रूप में उपस्थित किया है कि उनमें उपन्यासों जैसी रोचकता आ गई है। रिपब्लिक रिपब्लिक प्लेटो की सर्वोत्तम कृति है। इसमें उसकी नाटकीय शैली, कवित्व और कल्पना की उड़ान का अपूर्व रूप देखने को मिलता है। इसे गणराज्य, रिपब्लिक और न्याय कंसर्निंग जस्टिस का दोहरा शीर्षक प्राप्त है। किंतु इस आधार पर इसे राजनीति विज्ञान या विधान शास्त्र का ही ग्रंथ नहीं समझा जाना चाहिए। ये इससे बहुत अधिक भिन्न है और इसमें समाजशास्त्रीय, आध्यात्मिक और शैक्षणिक सभी समस्याओं की विवेचना की गई है। ये तो एक प्रकार से संपूर्ण मानव जीवन का दर्शन है। वास्तविकता यह है कि प्लेटो के समय में आधुनिक काल की भांति विभिन्न शास्त्रों का पृथक पृथक अस्तित्व नहीं था। समस्त मानव जीवन एक ही शास्त्र था और रिपब्लिक में समस्त मानवीय दर्शन के विवेचन का प्रयत्न किया गया है।
बार्कर के शब्दों में ये मानव के संपूर्ण दर्शन की दिशा में एक प्रयास है। Footnote three It is an attempt at a complete philosophy of man. By Barker, Greek Political Theory, Plato and his Predecessors, page 145, note completed. पृष्ठ संख्या तीन। प्लेटो की न्याय संबंधी धारणा। रिपब्लिक का सबसे अधिक महत्वपूर्ण विषय न्याय की प्रकृति एवं उसके अधिवास की खोज करना है। रिपब्लिक में उसकी इस न्याय संबंधी धारणा को इतना प्रमुख स्थान प्राप्त है कि रिपब्लिक का उपशीर्षक न्याय से संबंधित कंसर्निंग जस्टिस रखा गया है। इस संबंध में बार्कर ने लिखा है कि चाहे वह सोफिस्ट वर्ग की धारणाओं का विरोध कर रहा हो या समाज की विद्यमान व्यवस्था में सुधार के लिए प्रयत्नशील हो, न्याय प्लेटो के विचार का मूल आधार रहा है। ऐसा होना स्वाभाविक भी है, क्योंकि जैसा कि इवेंस्टीन ने कहा है, प्लेटो के न्याय संबंधी विवेचन में उसके राजनीतिक दर्शन के समस्त तत्व शामिल हैं। Footnote one In the discussion of justice, all elements of Plato's political philosophy are contained. By Ebenstein, note completed. वर्तमान समय में न्याय शब्द का प्रयोग कानून के आधार पर न्यायाधीश द्वारा दिए गए निर्णय के लिए किया जाता है। किंतु प्लेटो ने न्याय शब्द का प्रयोग वैधानिक अर्थ में नहीं, वरन नैतिक अर्थ में किया है। उसके द्वारा न्याय शब्द का प्रयोग लौकिक धर्म के पर्यायवाची अर्थ में किया गया है। इसका अर्थ केवल ये है कि मनुष्य अपने उन सभी कर्तव्यों का पालन करे, जिनका पालन समाज की व्यवस्था और हित की दृष्टि से किया जाना आवश्यक है। प्लेटो का कहना है कि समाज अथवा राज्य समाज की आवश्यकता और व्यक्ति की योग्यता को दृष्टि में रखते हुए प्रत्येक व्यक्ति के लिए कुछ कर्तव्य निश्चित करते हैं और प्रत्येक व्यक्ति द्वारा संतोषपूर्वक अपने अपने कर्तव्य का पालन करना ही न्याय है। न्याय की इस धारणा के संबंध में अरस्तु ने कहा है, न्याय वह संपूर्ण सद्गुण है जो हम एक दूसरे के साथ अपने व्यवहार में प्रदर्शित करते हैं। प्लेटो ने न्याय संबंधी अपनी धारणा का प्रतिपादन करने से पूर्व तत्कालीन समय में प्रचलित न्याय संबंधी धारणाओं का विवेचन और खंडन किया है। तत्कालीन समय में इस प्रकार की निम्नलिखित धारणाएँ प्रचलित थी। पहला, परंपरागत सिद्धांत, ट्रेडिशनलिज्म। सर्वप्रथम उसने न्याय की परंपरागत धारणा का विश्लेषण किया है, जो कि परंपरागत नैतिकता के विचार पर आधारित है।
प्लेटो के संवादों में न्याय की इस धारणा का प्रतिपादन सिफालस और उसके बाद उसके पुत्र पॉलीमार्कस द्वारा किया गया है। सिफालस के अनुसार सत्य बोलना और दूसरों के ऋण को चुका देना ही न्याय है। Footnote two Justice consists in speaking the truth and paying one's debt. By Jowett's translation, Plato's Republic, page 9, note completed. Polemarchus के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को उसके प्रति उचित व्यवहार देना ही न्याय है। Footnote three Justice seems to consist in giving what is proper to him. By Ibid, page ten, note completed. उचित शब्द की व्याख्या में आगे चलकर कहा गया है कि न्याय एक कला है, कला चतुराई के साथ प्रयोग करने का नाम है। अतः मित्र के प्रति श्रेष्ठ और शत्रु के प्रति घृणित व्यवहार करना ही न्याय है। किंतु प्लेटो न्याय की इस धारणा को स्वीकार नहीं करता और इसकी आलोचना करते हुए निम्नलिखित बातें कहता है। पहला, प्लेटो कहता है कि सत्य बोलने और ऋण चुकाने के रूप में न्याय की परिभाषा करना दोषपूर्ण है, क्योंकि ये दोनों ही कार्य कुछ परिस्थितियों में अन्यायपूर्ण और अनुचित हो सकते हैं। जैसे सत्य बोलते हुए दूसरे को अपने देश के सैनिक रहस्यों की जानकारी प्रदान करना अन्याय है। इसी प्रकार यदि कोई व्यक्ति अपने स्वस्थ चित्त वाले मित्र से अस्त्र ले और उसके बाद अस्त्र देने वाला पागल हो जाए और अपने उन अस्त्रों को वापस मांगे तो ऐसी अवस्था में अस्त्र लौटाना एक न्यायपूर्ण कार्य नहीं, वरन एक अन्यायपूर्ण कार्य हो जाता है। अतः व्यापारिक नैतिकता के आधार पर न्याय की ये जो परिभाषा की गई है, उसे संपूर्ण जीवन में नहीं अपनाया जा सकता। दूसरा, इसके अतिरिक्त मित्रों के प्रति भलाई और शत्रुओं के प्रति बुराई की बात करना सरल है, परंतु उस दशा में इसका क्या अर्थ होगा, जबकि मित्र केवल नाम के लिए मित्र हो और यथार्थ में शत्रु हो। व्यवहारिक जीवन में अनेक बार ऐसा ही होता है। पृष्ठ संख्या चार। तीसरा, ये भी एक विचारणीय प्रश्न है कि क्या शत्रुओं के प्रति बुराई करना न्याय है? ये तो नैतिकता के सबसे सामान्य सिद्धांत के ही विरुद्ध है। जिन व्यक्तियों के विरुद्ध बुराई की जाती है, उनका अधः पतन हो जाता है। किसी व्यक्ति की स्थिति को पहले की अपेक्षा अधिक खराब करना न्याय कभी नहीं हो सकता। और चौथा, इन सब के अतिरिक्त न्याय के संबंध में सिफालिस और पोलीमार्कस द्वारा जो विचार व्यक्त किए गए हैं, वे नितांत व्यक्तिगत हैं। ये व्यक्तिगत दृष्टिकोण समाज के लिए अहितकर होगा, क्योंकि ऐसा व्यक्ति समाज की उपेक्षा करेगा। समष्टि के कल्याण की दृष्टि से ये किया गया कार्य ही न्याय हो सकता है। उपर्युक्त कारणों से प्लेटो न्याय की परंपरागत धारणा को स्वीकार नहीं करता। दूसरा, क्रांतिकारी सिद्धांत, रेडिकलिज्म।
प्लेटो की रिपब्लिक में इस धारणा का प्रतिपादन सोफिस्ट वर्ग के प्रतिनिधि थ्रेसीमेकस ने किया है। ये धारणा शक्ति ही सत्य है, माइट इज़ राइट के विचार पर आधारित है और इसके अनुसार शक्तिशाली का हित साधन ही न्याय है। Justice is the interest of the stronger. न्याय के बारे में इसके दो दृष्टिकोण हैं। प्रथम, समाज में प्रत्येक व्यक्ति अपने हितों को पूरा करना चाहता है, किंतु केवल शक्तिशाली ही इसमें सफल होते हैं। समाज में सरकार सबसे अधिक शक्तिशाली होती है, इसलिए शासन द्वारा निर्मित कानूनों के पालन में ही न्याय है। दूसरे दृष्टिकोण के अनुसार शासक के अतिरिक्त शेष सभी व्यक्तियों के लिए न्याय का अर्थ दूसरों का हित करना है। इस प्रकार थ्रेसीमेकस दो बातें कहता है। पहला, शासक वर्ग स्वयं अपने हितों की रक्षा के लिए ही शासन करता है और दूसरा, अन्याय न्याय से श्रेयस्कर है। प्लेटो थ्रेसीमेकस के इन दोनों ही विचारों का खंडन करता है। प्रथम विचार के संबंध में उसका कथन है कि शासन करना एक कला है और सभी कलाओं का लक्ष्य अपनी स्वार्थ सिद्धि करना नहीं, वरन उन वस्तुओं के दोषों को दूर करना है, जिनके साथ उनका संबंध होता है। जिस प्रकार एक अच्छा शिक्षक विद्यार्थियों की त्रुटियों को दूर कर उनकी गुप्त शक्तियों को जागृत करता है, उसी प्रकार शासक का लक्ष्य प्रजा के दोषों, दुखों और कठिनाइयों को दूर कर उनका कल्याण करना है। दूसरे विचार के संबंध में उसका कथन है कि न्याय पर चलने वाला व्यक्ति अन्याय की अपेक्षा अधिक सुखी है, क्योंकि ऐसा व्यक्ति आदर्श जीवन की प्राप्ति का प्रयत्न करता है और इस आदर्श की प्राप्ति में ही सुख निहित है। सुख की अवस्था दुख की अवस्था से श्रेयस्कर है। इस प्रकार प्लेटो थ्रेसीमेकस की धारणा को अस्वीकार कर देता है। तीसरा कार्य कारण सिद्धांत, प्रैग्मेटिक थ्योरी। इसका प्रतिपादन ग्लाउकन के द्वारा किया गया है। इसके अनुसार न्याय एक कृत्रिम वस्तु है और इसका आधार कोई शाश्वत नियम न होकर समय अनुसार बदलती हुई परंपराएँ हैं। वर्तमान अनुबंधनवादी विचारकों की भांति उसका विश्वास है कि प्राकृतिक अवस्था में निर्बल मनुष्य को अनेक कष्ट उठाने होते थे, इसलिए उन्होंने उसका त्याग कर एक समझौता किया, जिसके आधार पर कानूनों का निर्माण हुआ, जो मानवीय व्यवहार और न्याय का मापदंड निर्धारित करते हैं। दंड की शक्ति के भय के कारण ही मनुष्य न्याय के आधार पर कानूनों का पालन करते हैं। अतः न्याय भय का शिशु है, justice is the child of the fear. Glaucon के अनुसार न्याय भय की प्रवृत्ति पर आधारित है, तथा यह निर्बलों की आवश्यकता है, न कि शक्तिशाली का हित। इस प्रकार से ग्लाउकन के सिद्धांत के निम्न दो परिणाम हैं। पहला, राज्य पारस्परिक भय की प्रवृत्ति पर आधारित है, न कि सर्वव्यापी नैतिक सिद्धांतों पर। और दूसरा, राज्य स्वाभाविक संगठन नहीं, वरन परंपरागत कृत्रिम संगठन है।
प्लेटो इस धारणा से भी सहमत नहीं है। वह कानून और न्याय को समझौते पर आधारित बाहरी वस्तु नहीं मानता, वरन आत्मा का आंतरिक गुण समझता है। न्याय का गुण स्थायी रूप से व्यक्ति की आत्मा में निवास करता है और न्याय का पालन भय अथवा शक्ति के कारण नहीं, वरन स्वाभाविक रूप से होता है। प्लेटो का न्याय विषयक सिद्धांत। सिफालस और पोलीमाकस, थ्रेसिमेकस तथा ग्लाउकन न्याय से संबंधित जिन दृष्टिकोणों का प्रतिपादन करते हैं, उन तीनों की ही एक समान विशेषता है और वह यह है कि ये न्याय को भ्राय मानते हैं। इसके विपरीत प्लेटो न्याय को आत्मा की अंतर की वस्तु मानता है और इसी आधार पर इन तीनों दृष्टिकोणों को अस्वीकार कर देता है। प्लेटो का कहना है कि न्याय मानव आत्मा की उचित अवस्था और मानवीय स्वभाव की प्राकृतिक मांग है। प्लेटो कहता है कि न्याय राज्य की प्राणवायु है। पृष्ठ संख्या पाँच। प्लेटो न्याय के दो रूपों का वर्णन करता है, व्यक्तिगत और सामाजिक या राज्य से संबंधित। पाइथागोरस के अनुयायियों के समान प्लेटो की धारणा थी कि मानवीय आत्मा में तीन तत्व या अंश विद्यमान है, इंद्रिय तृष्णा, शौर्य और बुद्धि। ये तीनों गुण जब उचित अनुपात में मानव मस्तिष्क में विद्यमान रहते हैं, तभी व्यक्ति न्याय का पालन कर सकता है। दूसरे शब्दों में इंद्रिय तृष्णा, शौर्य तथा बुद्धि का उचित समन्वय और सामंजस्य व्यक्ति के जीवन में न्याय की सृष्टि करता है। इसके बाद प्लेटो राज्य के संबंध में न्याय का प्रतिपादन करता है। प्लेटो के अनुसार जिस प्रकार छोटे अक्षरों की तुलना में बड़े अक्षर आसानी से पढ़े जा सकते हैं, उसी प्रकार व्यक्ति के जीवन की अपेक्षा राज्य में न्याय को स्पष्ट रूप से लक्षित किया जा सकता है। राज्य के संबंध में प्लेटो का विचार है कि राज्य मानव मस्तिष्क का ही व्यापक रूप है। राज्य बलूत के वृक्ष अथवा चट्टानों से नहीं निकलते, वरन वे उन लोगों के मस्तिष्क और चरित्र का परिणाम होते हैं जो उनमें निवास करते हैं। Footnote one. The state is nothing but human mind writ large. State do not come out of oak and rocks. They result from the mind of the people that live in them. By Plato, The Republic, note completed. अतः मानव जीवन के इन गुणों के अनुरूप ही प्लेटो राज्य के चार गुण बतलाता है। ये है बुद्धिमत्ता, साहस, संयम और न्याय। बुद्धिमत्ता, साहस और संयम इन तीनों गुणों के प्रतिनिधि के रूप में राज्य के तीन वर्ग होते हैं, जिन्हें क्रमशः शासक वर्ग, सैनिक या रक्षक वर्ग और उत्पादक या सेवक वर्ग कहा जाता है। राज्य में जब शासक निस्वार्थ भाव से हितों की रक्षा करते हुए शासन कार्य करता है, सैनिक वर्ग प्राणों की बाजी लगाते हुए देश की सीमाओं की रक्षा करता है और उत्पादक वर्ग सभी कष्टों को सहन कर अपने उपयोग से अधिक उपभोग की सामग्रियाँ पैदा करता है, तभी राज्य में न्याय स्थिर रहता है। न्याय वस्तुतः कर्तव्य पालन से परे कोई वस्तु नहीं है। न्याय क्या है और उसका अधिवास कहाँ है? इसका उत्तर देते हुए प्लेटो ने कहा है कि ये अपने निश्चित स्थान में अपने कर्तव्यों का पालन करना और दूसरे के कर्तव्यों में हस्तक्षेप न करना ही है और इसका निवास स्थान अपना निश्चित कर्तव्य पूरा करने वाले प्रत्येक नागरिक के मन में है। प्लेटो की न्याय संबंधी धारणा विशेषीकरण स्पेशलाइजेशन के इस विचार पर आधारित है कि एक व्यक्ति को केवल एक ही ऐसा कार्य कुशलता पूर्वक करना चाहिए जो उसके स्वभाव के नितांत अनुकूल हो। प्लेटो के इस न्याय सिद्धांत के संबंध में बार्कर के विचार हैं। न्याय का अर्थ है प्रत्येक व्यक्ति द्वारा उस कर्तव्य का पालन जो उसके प्रकृतिस्थ गुणों एवं सामाजिक स्थिति के अनुकूल है। नागरिक की स्वधर्म की चेतना तथा सार्वजनिक जीवन में उसकी अभिव्यंजना ही राज्य का न्याय है। कैटलिन प्लेटो की न्याय संबंधी धारणा को सीधे साधे शब्दों में व्यक्त करते हुए कहते हैं कि मेरा स्थान और उसके कर्तव्य यही न्याय है। Footnote two my station and its duty is justice. By Catlin G. A History of Political Philosophers, page 50. Note completed. इस दृष्टि से प्लेटो का न्याय सिद्धांत हिंदू दर्शन के सर्वधर्म पालन के सिद्धांत के निकट है। सेबाइन के शब्दों में न्याय समाज का एकता सूत्र है। ये उन व्यक्तियों के परस्पर तालमेल का नाम है, जिनमें से प्रत्येक ने अपनी प्रकृति और शिक्षा दीक्षा के अनुसार अपने कर्तव्य को चुन लिया है और उसका पालन करता है। वे व्यक्तिगत धर्म भी है और सामाजिक धर्म भी, क्योंकि इसके द्वारा राज्य तथा उसके घटकों को परम कल्याण की प्राप्ति होती है। प्लेटो के न्याय सिद्धांत की विशेषताएँ। पहला, नैतिक सिद्धांत। प्लेटो की न्याय संबंधी धारणा वैधानिक नहीं, वरन नैतिक और सर्वव्यापी है। इसमें मानव के केवल वैधानिक कर्तव्यों का ही नहीं, वरन समस्त कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है। दूसरा, न्याय जीवन का एक आंतरिक तत्व और संतुलनकारी धारणा। न्याय कृत्रिम या बाह्य वस्तु न होकर मनुष्य के अंतःकरण की एक पवित्र भावना है, जिसका आधार आत्मसंयम एवं आत्मत्याग है। इसमें इस बात पर बल दिया गया है कि जीवन में अति को नहीं, वरन संतुलन को अपनाया जाना चाहिए।
पृष्ठ संख्या छह। तीन, कार्य विशिष्टता का सिद्धांत। न्याय सिद्धांत के अनुसार मानवीय जीवन के तीन नैसर्गिक तत्व हैं, विवेक, साहस और तृष्णा। जीवन के इन तीन तत्वों के अनुरूप ही राज्य के नागरिकों को क्रमशः तीन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, शासक वर्ग, सैनिक वर्ग और उत्पादक वर्ग। इनमें से प्रत्येक वर्ग को विशेष मनोयोग से अपने आप को उसके कार्य में लगाए रखना चाहिए, जो कार्य उसकी प्रकृति के अनुकूल है। इस आधार पर ही कार्यश्रेष्ठता और समस्त समाज में एकता की स्थिति को प्राप्त किया जा सकता है। कार्य विशिष्टता में ये बात भी सम्मिलित है कि व्यक्ति के द्वारा अन्य व्यक्तियों के कार्य में हस्तक्षेप न किया जाए। इस संबंध में जैसा कि डॉक्टर रूज ने लिखा है, अपने कार्य को करना और अन्य लोगों के कार्य में हस्तक्षेप न करना ही न्याय है। चार, अतिव्यक्तिवाद का विरोधी और सावयव एकता का सिद्धांत। न्याय सिद्धांत की एक प्रमुख मान्यता यह है कि व्यक्ति समष्टि का एक अंग है और समाज के विकास में ही व्यक्ति का विकास निहित है। कार्य विशिष्टता का सिद्धांत वर्गों और व्यक्तियों में भिन्नता उत्पन्न करने के लिए नहीं, वरन एकता उत्पन्न करने के लिए अपनाया गया है। न्याय सिद्धांत में व्यक्ति बनाम राज्य जैसी कोई स्थिति नहीं है। इसमें व्यक्ति राज्य के लिए है और राज्य के प्रति उसके कर्तव्य ही हैं, अधिकार नहीं। प्लेटो ने स्पष्टतया लिखा है कि नागरिकों में कर्तव्य भावना ही राज्य का न्याय सिद्धांत है। पाँच, दार्शनिक शासक। न्याय की प्राप्ति के लिए ये नितांत आवश्यक है कि राज्य की शासन व्यवस्था विवेकशील, निस्वार्थी और कर्तव्यपरायण व्यक्तियों के हाथ में हो। उपयुक्त गुण से युक्त व्यक्ति को ही प्लेटो के द्वारा दार्शनिक शासक का नाम दिया गया है। प्लेटो का न्याय सिद्धांत सीधा साधा होने के कारण महत्वहीन प्रतीत हो सकता है, लेकिन तत्कालीन परिस्थितियों के संबंध में इसका महत्व नितांत स्पष्ट है। प्लेटो के पूर्व और उसके समय में समाज और राज्य में बड़ी अव्यवस्था फैली हुई थी और प्रत्येक राज्य धनी तथा निर्धन इस प्रकार के दो परस्पर विरोधी वर्गों में बटा हुआ था। उस समय जिसकी लाठी उसकी भैंस का सिद्धांत क्रियात्मक रूप में तो प्रचलित था ही, थ्रेसीमेकस जैसे सोफिस्ट विचारक बुद्धि एवं तर्क की दृष्टि से भी इसे न्याय संगत ठहरा रहे थे। इनके विरोध में नैतिकता तथा सदाचरण को प्रतिष्ठित करने के लिए तथा तत्कालीन राज्य और सामाजिक व्यवस्था की कुरीतियों को दूर करने के लिए प्लेटो ने श्रेष्ठ तर्कों के आधार पर न्याय के विचार को प्रतिपादित किया। प्लेटो के न्याय सिद्धांत की आलोचना।
यूनान की तत्कालीन परिस्थितियों की दृष्टि से न्याय की धारणा उपयोगी है तथा उसका अपना महत्व है, लेकिन वर्तमान परिस्थितियों के संदर्भ में उसे स्वीकार नहीं किया जा सकता है। प्लेटो के न्याय सिद्धांत की प्रमुखतया निम्नलिखित आलोचनाएँ की जाती हैं। पहला, कानूनी धारणा नहीं, वरन एक नैतिक धारणा। आज न्याय को एक कानूनी धारणा के रूप में स्वीकार किया जाता है, लेकिन प्लेटो ने न्याय का एक कानूनी धारणा के रूप में नहीं, वरन एक नैतिक धारणा के रूप में प्रतिपादन किया है। बार्कर के अनुसार इसका सबसे बड़ा दोष ये है कि प्लेटो का न्याय वस्तुतः न्याय नहीं है। वे केवल मनुष्य को अपने कर्तव्यों तक सीमित करने वाली भावना मात्र है। कोई ठोस कानून नहीं है। कानून और नैतिकता में अंतर होता है। प्लेटो ने इस अंतर को दृष्टि में नहीं रखा है और विलियम ब्राइट के शब्दों में उसने नैतिक कर्तव्य और वैधानिक दायित्व के बीच की सीमा को भी भुला दिया है। दूसरा, दार्शनिक वर्ग को समस्त शक्तियाँ प्रदान करना अनुचित। प्लेटो ने शासन संबंधी सभी शक्तियाँ एक ही वर्ग, दार्शनिक वर्ग को प्रदान कर दी है। हमारा सामान्य अनुभव ये बताता है कि एक ही वर्ग को राजनीतिक सत्ता का एक अधिकार प्रदान करने का परिणाम उस वर्ग को पतित करना और इस प्रकार राज्य को भ्रष्ट करना होता है। ये एक तथ्य है कि असीमित शक्ति पूर्णतया भ्रष्ट कर देती है। तीसरा, मनुष्य और समाज का सर्वांगीण विकास संभव नहीं। न्याय संबंधी किसी भी व्यवस्था का उद्देश्य मनुष्य और समाज का सर्वांगीण विकास होना चाहिए, लेकिन प्लेटो के न्याय सिद्धांत के आधार पर इसकी प्राप्ति संभव नहीं है। इसमें प्रत्येक व्यक्ति को केवल एक ही कार्य तक सीमित कर दिया गया है और इसका लक्ष्य व्यक्ति की एक ही प्रवृत्ति का विकास है। केवल एक ही कार्य पर बल देने से व्यक्ति की अन्य योग्यताओं, दूसरे शब्दों में व्यक्ति का सर्वांगीण विकास नहीं हो पाता और इसके अभाव में समाज का सर्वांगीण विकास भी संभव नहीं है। पृष्ठ संख्या सात। चार, गुणों के निर्धारण का कोई आधार नहीं। इस सिद्धांत में मानव जीवन के गुणों या तीन प्रवृत्तियों के आधार पर समाज का तीन वर्गों में विभक्त तो किया गया है, किंतु मानव में कौन से गुण या प्रवृत्ति की प्रधानता है, इसके निर्धारण का आधार नहीं बतलाया गया है। ऐसी स्थिति में जन्म ही गुण के निर्धारण का एक आधार बन जाता है और इस आधार को श्रेष्ठ कर नहीं कहा जा सकता। इस बात की क्या गारंटी है कि दार्शनिकों की संतान भी विवेक और ज्ञान से युक्त होगी? प्लेटो कहता तो है कि कर्म का निर्धारण जन्म के आधार पर नहीं, वरन गुण के आधार पर होगा और लोहा तांबे में तथा तांबा स्वर्ण में बदल सकेगा। लेकिन प्लेटो ने इस संबंध में कोई सुनिश्चित व्यवस्था नहीं की है और इसी कारण प्लेटो पर यह दोषारोपण किया जा सकता है कि वे लौह तत्व उत्पादक वर्ग के सदस्य को निरंतर लौह तत्व ही बनाए रखना चाहता है। उसे स्वर्ण तत्व शासक वर्ग के सदस्य में परिणत होने का अवसर नहीं देना चाहता। पाँच, वर्तमान समय के राज्यों पर लागू करना संभव नहीं। प्लेटो के न्याय सिद्धांत को वर्तमान समय के राज्यों में लागू नहीं किया जा सकता। प्लेटो के समय में थोड़ी जनसंख्या वाले नगर राज्य थे, किंतु वर्तमान समय में राज्यों की जनसंख्या करोड़ों होती है। इन राज्यों की जनसंख्या को तीन वर्गों में विभाजित कर प्रत्येक व्यक्ति के लिए कार्य निश्चित कर पाना संभव नहीं है। छह, सर्वाधिकारवाद का मार्ग प्रशस्त होना। प्लेटो का न्याय सिद्धांत इस कारण भी अस्वीकार्य है कि इससे सर्वाधिकारवाद का मार्ग प्रशस्त होता है। समाज के किसी व्यक्ति को किस श्रेणी में रखा जाए, इसका निश्चय शासक वर्ग ही करेगा। शासक वर्ग की शक्ति की कोई सीमा नहीं है और उसे सदैव शासक वर्ग ही बने रहना है। ये मार्ग सर्वाधिकारवाद की ओर ले जाते हैं, जिसे किसी भी प्रकार मानव जाति के हित में नहीं कहा जा सकता। सात, वर्गीय विशेष अधिकारों का समर्थन अनुचित। एक विरोधाभास ये भी है कि न्याय से समानतया हमें व्यक्तियों के प्रति व्यवहार में समानता का बोध होता है। किंतु प्लेटो ने अपने न्याय सिद्धांत के अंतर्गत वर्गीय विशेषाधिकारों को न्यायोचित ठहराया है। न्याय के नाम पर वर्गीय विशेषाधिकारों का समर्थन किसी भी प्रकार से उचित नहीं कहा जा सकता। वास्तव में प्लेटो ने अपने न्याय सिद्धांत का प्रतिपादन एक वैधानिक सिद्धांत के रूप में नहीं, वरन एक नैतिक सिद्धांत के रूप में ही किया है। शिक्षा सिद्धांत। प्लेटो ने अपने ग्रंथ रिपब्लिक में संरक्षक वर्ग की शिक्षा पर इतने विस्तार से और ध्यानपूर्वक विचार किया है कि रूसो के शब्दों में रिपब्लिक राजनीति शास्त्र का ग्रंथ नहीं, वरन शिक्षा पर कभी भी लिखा गया सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है। Footnote one The Republic is not a work upon politics but the finest treatise on education that was ever written. By Rousseau, quoted from Barker, Ibid page 145, note completed. वास्तव में प्लेटो अपने राज्य के मूलाधार न्याय की प्राप्ति के लिए अनुरूप वातावरण की सृष्टि पर बहुत अधिक बल देता है और इसके अनुसार ऐसे वातावरण की उत्पत्ति के लिए दो बातों की आवश्यकता है। प्रथम, राज्य द्वारा नियंत्रित सुनियोजित शिक्षा प्रणाली और दूसरी, साम्यवादी सामाजिक व्यवस्था। प्लेटो का विचार था कि इस शिक्षा पद्धति द्वारा आदर्श राज्य के लिए दार्शनिक शासक, संरक्षकों तथा सैनिकों की प्राप्ति संभव हो सकेगी।
साम्यवादी सामाजिक व्यवस्था के द्वारा परिवार तथा संपत्ति के प्रति प्रेम की उन परिस्थितियों को दूर किया जा सकेगा, जो संरक्षक तथा सैनिक वर्ग के कर्तव्य पालन में अधिक बाधक बनती है। इस प्रकार प्रथम एक सकारात्मक उपचार है और द्वितीय निषेधात्मक, और जैसा कि सेबाइन लिखते हैं, इस संबंध में प्लेटो ने शिक्षा पर ही अधिक बल दिया है। प्लेटो के अनुसार शिक्षा मानसिक व्याधि को दूर करने का मानसिक उपचार, the cure a mental malady by mental medicine है। एक आदर्श राज्य नागरिकों के श्रेष्ठ चरित्र पर ही स्थिर रह सकता है तथा नागरिकों के चरित्र को ढालने का कार्य शिक्षा के आधार पर ही संभव है। पृष्ठ आठ। प्लेटो के समय में दो प्रकार की शिक्षा पद्धतियाँ प्रचलित थी। पहली पद्धति एथेंस की थी और दूसरी स्पार्टा की। प्लेटो ने अपनी शिक्षा योजना इन दोनों पद्धतियों के गुण दोषों को दृष्टि में रखते हुए ही निर्धारित की है। एथेंस की शिक्षा पद्धति, एथेंस में शिक्षा प्रत्येक परिवार का निजी कार्य समझा जाता था और इसमें सामान्यतया राज्य कोई हस्तक्षेप नहीं करता था। एथेंस की ये शिक्षा पद्धति व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक और चारित्रिक विकास के लिए उपयुक्त थी, किंतु इसमें शिक्षा देना राज्य का नहीं वरन परिवार का दायित्व होने के कारण ये शिक्षा राज्य की प्रकृति तथा उसकी आवश्यकताओं के प्रतिकूल होती थी। इससे अज्ञानी तथा निकम्मे प्रकार के राजनीतिज्ञ वर्ग का उदय होता था। स्पार्टा की शिक्षा पद्धति। स्पार्टा की शिक्षा पद्धति एथेंस की शिक्षा पद्धति से नितांत भिन्न और पूर्णतया राज्य द्वारा नियंत्रित थी। स्पार्टा चारों ओर से विरोधी राज्यों से घिरा हुआ होने तथा सदैव ही आक्रमण के भय से ग्रस्त होने के कारण इसमें कठोर सैनिक प्रशिक्षण की व्यवस्था प्रचलित थी। स्त्रियों के लिए भी शारीरिक शिक्षा अनिवार्य थी, जिससे उनकी संतान बलवान और पुष्ट हो। स्पार्टा के बच्चों को सात वर्ष की आयु में ही उनके परिवार से ले लिया जाता था और राज्य के अधिकारी उनकी संपूर्ण शिक्षा की व्यवस्था करते थे। स्पार्टा की ये शिक्षा पद्धति राज्य की प्रकृति और आवश्यकता के अनुकूल होती थी, किंतु उसका पाठ्यक्रम संकुचित था। वहाँ शारीरिक प्रशिक्षण की व्यवस्था तो श्रेष्ठ थी, किंतु मानसिक और बौद्धिक प्रशिक्षण उपेक्षित था। प्लेटो ने एथेंस और स्पार्टा की शिक्षा पद्धतियों के गुणों को ग्रहण करते हुए अपनी पद्धति में इन दोनों का समन्वय किया है। प्लेटो की शिक्षा योजना। प्लेटो की पद्धति के अंतर्गत शिक्षा व्यक्ति के जीवन की अनवरत प्रक्रिया है और व्यक्ति की शिक्षा की व्यवस्था राज्य के द्वारा ही की जानी चाहिए। इस पद्धति के अंतर्गत शिक्षा का उद्देश्य व्यक्ति के संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास करना है। प्लेटो ने अपनी शिक्षा योजना को दो भागों में बांटा है, प्रारंभिक शिक्षा तथा उच्च शिक्षा। प्रारंभिक शिक्षा।
प्रारंभिक शिक्षा सभी बच्चों के लिए अनिवार्य रखी गई है और ये शिक्षा 6 से 20 वर्ष की उम्र तक चलती है। शिक्षा का उद्देश्य भावनाओं और संवेगों को संतुलित कर चरित्र निर्माण करना है। वह शिक्षा उत्साह को बढ़ाती है, जो कि सैनिक का गुण होता है और व्यक्तियों को सैनिक कार्य के उपयुक्त बनाती है। 18 वर्ष की आयु तक के शिक्षा पाठ्यक्रम में दो प्रमुख विषय होंगे, व्यायाम और संगीत। प्लेटो ने व्यायाम और संगीत इन दोनों ही शब्दों का प्रयोग व्यापक अर्थों में किया है। व्यायाम का अर्थ केवल शारीरिक कसरतें ही नहीं, वरन पूर्ण शारीरिक विकास के साथ साथ सहिष्णुता, साहस तथा वीरता के मानसिक गुण विकसित कर चारित्रिक विकास का मार्ग प्रशस्त करना है। बार्कर ने लिखा है कि व्यायाम मस्तिष्क के लिए शरीर को शिक्षित करना है। इसके द्वारा व्यक्ति में सहनशीलता एवं साहस के गुणों का विकास कराया जा सकता है। मन की शिक्षा के लिए संगीत आवश्यक है। बार्कर के शब्दों में संगीत मन के सामान्य प्रशिक्षण का मार्ग है। संगीत भावनाओं को परिष्कृत करता और बुद्धि की सुप्त शक्तियों को जागृत करता है। संगीत शब्द का प्रयोग भी प्लेटो ने व्यापक अर्थ में किया है और इसके अंतर्गत नृत्य, संगीत, कविता पाठ व सभी ललित कलाएँ सम्मिलित हैं। किंतु उसके प्रशिक्षण में प्लेटो ने चरित्र पर बुरा प्रभाव डालने वाले साहित्य तथा कलाकृतियों पर राज्य द्वारा कठोर प्रतिबंध लगाए जाने की व्यवस्था की है। 18 वर्ष की आयु तक संगीत और व्यायाम की उपयुक्त शिक्षा प्रदान किए जाने के बाद 18 से 20 वर्ष की आयु तक साहस, आत्मनियंत्रण और अनुशासन की प्रवृत्ति बढ़ाने के लिए सैनिक शिक्षा होगी। प्रारंभिक शिक्षा की इस समस्त व्यवस्था का उद्देश्य सभी व्यक्तियों को श्रेष्ठ नागरिक बनाना है। उच्च शिक्षा, प्लेटो की योजना के अंतर्गत प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था सभी के लिए, किंतु उच्च शिक्षा की व्यवस्था केवल कुछ प्रतिभा संपन्न व्यक्तियों के लिए ही है। बीस वर्ष की आयु तक प्रारंभिक शिक्षा प्रदान किए जाने के बाद युवकों की बौद्धिक और क्रियात्मक परीक्षा लेने की व्यवस्था की गई। इस परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने वाले व्यक्ति देश के सैनिक एवं उत्पादक वर्ग का निर्माण करेंगे। वे कृषक, मजदूर, व्यापारी और शिल्पी के रूप में कार्य करेंगे। परीक्षा में उत्तीर्ण व्यक्ति ही उच्च शिक्षा प्राप्त करने के अधिकारी होंगे। उच्च शिक्षा के लिए व्यक्तियों को चुनाव निष्पक्ष भाव से किया जाएगा तथा इसमें व्यक्ति की आर्थिक स्थिति एवं कुल के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होगा। पृष्ठ संख्या नौ।
ये शिक्षा राज्य के शासक या संरक्षक वर्ग के लिए है और इसमें स्त्री व पुरुष दोनों ही भाग ले सकेंगे। इस पाठ्यक्रम के अंतर्गत गणित, नीति शास्त्र, ज्योतिष और दर्शन शास्त्र का अध्ययन रखा गया है। गणित प्लेटो का प्रिय विषय था और इसे वह दर्शन शास्त्र की प्रथम सीढ़ी मानता था। दर्शन के भावी अध्ययन का मार्ग प्रशस्त करने तथा युद्ध में उपयोगी होने के कारण गणित को उच्च शिक्षा में विशेष स्थान दिया गया है। प्लेटो की शिक्षण संस्था अकादमी, एकेडमी के प्रवेश द्वार पर यह वाक्य अंकित था। ज्यामिति गणित की एक शाखा, उनसे अपरिचित कोई व्यक्ति यहाँ प्रवेश न करे। दस वर्ष की उच्च शिक्षा के बाद तीस वर्ष की आयु में एक परीक्षा होगी, जिसमें असफल रहने वाले राज्य के साधारण अधिकारी होंगे और सफल विद्यार्थियों को पाँच वर्ष तक गणित, न्याय, तर्क और दर्शन की विशेष शिक्षा दी जाएगी। पाँच वर्ष की इस शिक्षा में द्वंद्व और दर्शन, डायलेक्टिक एंड फिलोसफी पर विशेष बल दिया जाएगा, लेकिन पैंतीस वर्ष तक की ये शिक्षा अपूर्ण ही है, क्योंकि इसके अंतर्गत व्यक्तियों को सांसारिक स्थिति का व्यवहारिक अनुभव नहीं होता है। अतः प्लेटो ने इसके लिए अगले पंद्रह वर्षों तक जीवन की पाठशाला में कठिनाइयाँ झेलकर व्यवहारिक शिक्षा प्राप्त करने की व्यवस्था की है। इस प्रकार पचास वर्ष की आयु तक जीवन की सभी परीक्षाओं में खरे उतरने वाले लोक व्यवहार और शास्त्रों का गंभीर ज्ञान रखने वाले दार्शनिक ही प्लेटो की समिति में शासक बनने के अधिकारी हैं। सेबाइन के शब्दों में प्लेटो द्वारा प्रतिपादित उच्च शिक्षा का ये सुझाव सर्वाधिक मौलिक और महत्वपूर्ण है। प्लेटो की शिक्षा पद्धति की विशेषताएँ। प्लेटो की शिक्षा पद्धति की कई विशेषताएँ हैं, जिनका उल्लेख निम्न रूपों में किया जा सकता है। पहला, अपनी शिक्षा योजना के अंतर्गत प्लेटो के द्वारा राज्य नियंत्रित अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की गई है। शासक वर्ग शिक्षा के माध्यम से नागरिकों के चरित्र में सुधार करना और उनमें कर्तव्यों के निष्काम संपादन की प्रवृत्ति उत्पन्न करना चाहता है। दूसरा, प्लेटोवादी शिक्षा का उद्देश्य व्यक्ति का शारीरिक, मानसिक और आत्मिक अर्थात सर्वांगीण विकास करना है। इस दृष्टि से ये वास्तविक और पूर्ण शिक्षा है। तीसरा, प्लेटो का अंतिम उद्देश्य न्याय के आधार पर एक आदर्श राज्य की स्थापना करना है और इस कारण उसकी शिक्षा योजना में न्याय के तत्व को महत्वपूर्ण स्थान प्रदान किया गया है। चार, शिक्षा को प्रारंभिक और उच्च इस प्रकार के दो भागों में बांटना नितांत मनोवैज्ञानिक और विज्ञान सम्मत है। पाँच, उसकी शिक्षा योजना स्त्री पुरुष दोनों के लिए है और इस दृष्टि से इसे एथेंस की शिक्षा पद्धति पर एक सुधार कहा जा सकता है, क्योंकि एथेंस में केवल पुरुषों को ही शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था।
छह, प्लेटो ने अपनी शिक्षा योजना के अंतर्गत धर्म और नैतिकता को उचित स्थान प्रदान किया है। ये नैतिकता की दृष्टि से कुरुचिपूर्ण साहित्य और कलाकृतियों को सहन करने के लिए तैयार नहीं है। सात, शिक्षा पद्धति की एक विशेषता शासन को एक कला मानकर सुशासन के लिए शासकों के शिक्षण पर बल देना है। आठ, प्लेटो ने शिक्षण को जीवन का अल्पकालीन कार्य न मानकर उसे आजीवन चलने वाली प्रक्रिया के रूप में स्वीकार किया है। शिक्षा शास्त्रियों के लिए ये अवश्य ही एक गौरवपूर्ण दृष्टांत है। मैक्सी ने लिखा है कि प्लेटो की शिक्षा योजना अनेक दृष्टियों से स्पष्टतया आधुनिक लगती है। Footnote one Plato's plan of education is fascinatingly modern in many respects by Maxey note completed. शिक्षा के संबंध में प्लेटो की सबसे बड़ी विशेषता ये है, उसने न केवल शिक्षा योजना का निरूपण किया, वरन अपनी अकादमी में सभी विषयों की आदर्श शिक्षा का प्रबंध भी किया। आलोचना। प्लेटो की शिक्षा पद्धति की अनेक आधारों पर आलोचना की जा सकती है, जिनमें निम्नलिखित प्रमुख हैं। पृष्ठ संख्या दस। पहला, सभी वर्गों के लिए शिक्षा की व्यवस्था नहीं। प्लेटो की शिक्षा योजना में सभी वर्गों की शिक्षा के लिए व्यवस्था नहीं है। प्रारंभिक शिक्षा के बाद उत्पादक वर्ग को कोई और प्राविधिक, टेक्निकल ज्ञान देने की आवश्यकता नहीं समझी गई है। तथा सैनिक और विशेषतया शासक वर्ग की शिक्षा पर ही सारा ध्यान केंद्रित कर दिया गया है। सेबाइन के अनुसार प्लेटोवादी शिक्षा योजना का ये एक गंभीर दोष है, क्योंकि केवल अच्छे शासकों से ही किसी देश का कल्याण संभव नहीं है। दूसरा, साहित्य की उपेक्षा। इस शिक्षा योजना में साहित्य को बहुत कम और गणित को बहुत अधिक महत्व प्रदान किया गया है, जिसे उचित नहीं कहा जा सकता। साहित्य जीवन का दर्पण है और मानव की कोमल भावनाओं को विकसित कर उसके दृष्टिकोण को व्यापक करता है। इस दृष्टि से गणित तथा दर्शन के साथ कला और साहित्य की शिक्षा पर समान रूप से बल दिया जाना चाहिए था। तीन, कला और साहित्य पर अनुचित नियंत्रण। कला और साहित्य के विकास की दृष्टि से ये शिक्षा पद्धति इस रूप में भी अन्यायपूर्ण है कि इसके अंतर्गत कवि और कलाकार को राज्य के नियंत्रण पर जकड़ने का प्रयास किया गया है। स्वाधीनता कला और साहित्य की विकास की प्रथम स्थिति है, अतः राज्य के कठोर नियंत्रण में इनका विकास संभव नहीं है। चार, शिक्षा योजना सैद्धांतिक अधिक और व्यवहारिक कम।
उसकी शिक्षा योजना सैद्धांतिक अधिक है और व्यवहारिक कम। प्लेटो ने शासकों के लिए जिस शिक्षा की व्यवस्था की है, उससे व्यवहारिक शासक प्राप्त होना संभव नहीं है। पैंतीस वर्ष की आयु तक केवल शिष्य बने रहने वाले व्यक्तियों में प्रायः नवीन कार्यों को करने का उत्साह समाप्त हो जाता है। गुरु पर निर्भर रहने के कारण उनमें आत्मनिर्भरता और पहल करने की क्षमता उत्पन्न नहीं होती। ऐसे व्यक्ति श्रेष्ठ शासक नहीं बन सकते। पाँच, शिक्षाक्रम लंबा और खर्चीला। उसका शिक्षाक्रम बड़ा लंबा और खर्चीला है। इतनी लंबी शिक्षा से लाभ उठाने का उत्साह बहुत कम व्यक्तियों में होता है। व्यवहार में इस प्रकार की शिक्षा प्रतिभा संपन्न नहीं, वरन धनी व्यक्ति ही प्राप्त कर सकते हैं। छह, व्यक्तिक विकास का बलिदान। शिक्षा योजना राज्य की प्रकृति तथा आवश्यकताओं पर इतनी अधिक केंद्रित है कि व्यक्तिक विकास का राज्य के हितों के सम्मुख बलिदान हो गया है। वस्तुतः इस शिक्षा योजना में व्यक्ति के स्वतंत्र विकास पर बिल्कुल भी बल नहीं दिया गया है। सात, चिंतन और कार्य के आदर्श में भेद। प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत की संभवतया सबसे बड़ी त्रुटि है। उनके कार्य और चिंतन के आदर्श में सामंजस्य की कमी है। इस संबंध में बार्कर ने विशेष रूप से ध्यान आकर्षित किया है। वे लिखते हैं कि प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत में कार्य के आदर्श और चिंतन के आदर्श के मध्य एक प्रकार की डगमगाहट है। Footnote one In Plato's educational theory there is a certain wavering between the ideal of action and that of contemplation. By E. Barker, Plato and his predecessors, page 203. प्लेटो के अनुसार शिक्षा का आदर्श कभी सत्य का विचार है तो कभी व्यक्ति द्वारा अपना ही विकास। कभी सामाजिक सेवा भावना है तो कभी अपने आप को समाज के अनुरूप बनाना। वस्तुतः प्लेटो की शिक्षा व्यवस्था में कुछ त्रुटियाँ होते हुए भी ये अपने समय की दृष्टि से पर्याप्त आगे और मानव के सर्वांगीण विकास को अपना ध्येय मानकर चलने वाली शिक्षा व्यवस्था है। प्लेटो का साम्यवाद। आदर्श राज्य में न्याय की प्राप्ति के लिए प्लेटो दो बातें बतलाता है। प्रथम, राज्य द्वारा नियंत्रित सुनियोजित शिक्षा प्रणाली। अद्वितीय, साम्यवादी सामाजिक व्यवस्था। प्लेटो का विचार है कि एक समुचित तथा स्वस्थ शिक्षा प्रणाली अभिभावक वर्ग, सैनिक तथा शासक वर्ग को अपना कार्य करने तथा समाज के प्रति कर्तव्य पालन के लिए तैयार कर सकेगी। शिक्षा इस वर्ग में वह भावना भरेगी कि राज्य की एकता और सुदृढ़ता को बनाए रखना उसका सर्वोच्च और एकमात्र धर्म है। किंतु प्लेटो को आशंका है कि शिक्षा ने शासक वर्ग में जो सुसंस्कार उत्पन्न किए हैं, वे विपरीत वातावरण में समाप्त हो सकते हैं। व्यक्ति परिवार और संपत्ति के आकर्षण में फंसकर निजी स्वार्थ को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हुए सामाजिक जीवन के प्रति कर्तव्यों की अवहेलना कर सकते हैं।
साम्यवाद के बिना विवेक निष्क्रिय हो सकता है, क्षुधा रक्षक को बेड़ियाँ बना सकती है। अतः प्लेटो अभिभावक वर्ग के मार्ग में आने वाली इन बाधाओं को पहले से ही दूर करना चाहता है और इसलिए उसने अभिभावक वर्ग के लिए एक नवीन सामाजिक व्यवस्था का सुझाव दिया है, जिसके दो प्रमुख तत्व हैं। प्रथम, संपत्ति विषयक साम्यवाद और द्वितीय, परिवार विषयक साम्यवाद या स्त्रियों का साम्यवाद। पृष्ठ संख्या ग्यारह। साम्यवाद केवल अभिभावक वर्ग के लिए। प्लेटो के साम्यवाद की एक विशेषता है, वे ये है कि उसके द्वारा साम्यवादी व्यवस्था को अपनाने का सुझाव राज्य की समस्त जनता के लिए नहीं, वरन केवल अभिभावक वर्ग, शासक और सैनिक वर्ग के लिए ही दिया गया है और उसके द्वारा इस विशेष स्थिति को अपनाए जाने का कारण यह है कि उसके साम्यवाद का उद्देश्य वर्तमान साम्यवाद की भांति आर्थिक नहीं, वरन राजनीतिक है। उसका उद्देश्य तो एक ऐसे वातावरण का निर्माण करना है, जिसमें शासक वर्ग अपने सार्वजनिक कर्तव्यों का सर्वाधिक श्रेष्ठतापूर्वक संपादन कर सके, क्योंकि प्लेटो की सामाजिक व्यवस्था का तीसरा वर्ग, उत्पादक या सेवक वर्ग, शासन व्यवस्था के संचालन से संबंधित नहीं है। अतः उसके द्वारा उत्पादक वर्ग को साम्यवाद की परिधि में सम्मिलित नहीं किया गया है। नेटलशिप के शब्दों में प्लेटो का साम्यवाद शिक्षा द्वारा उत्पन्न प्रवृत्तियों को प्रभावी और सबल बनाने का एक सहायक यंत्र है। वस्तुतः प्लेटो की साम्यवाद संबंधी विचारधारा उसकी राज्य व्यवस्था संबंधी धारणा से अनिवार्यतः संबंध और उसकी प्राप्ति का साधन है। साम्यवादी व्यवस्था का विचार प्लेटो का पूर्ण मौलिक विचार नहीं है। स्पार्टा में यद्यपि निजी संपत्ति की व्यवस्था थी, परंतु संपत्ति का उपयोग सामूहिक रूप से होता था और वहाँ के नागरिक सहभोज में भाग लेते थे। एथेंस में भी व्यक्तिगत संपत्ति पर राज्य का पर्याप्त नियंत्रण था। सिद्धांत रूप में भी साम्यवाद की धारणा प्लेटो के पूर्व प्रचलित थी। एथेंस में कुछ लोग प्राकृतिक जीवन के पक्ष में थे, जिसमें व्यक्ति कृत्रिम नियमों से स्वतंत्र होकर जीवन व्यतीत कर सके। पाइथागोरस के आश्रम में भी साम्यवादी व्यवस्था थी और वह कहा करता था कि मित्रों के बीच सभी वस्तुएँ साझा होनी चाहिए। Footnote one Friends should have all things in common. By Pythagoras, quoted from Laws, page 807. Note completed. Crete में समस्त भूमि के जोतने बोने का प्रबंध राज्य के जिम्मे ही था। यूरोपाइड्स ने अपनी एक रचना प्रोटेसिलास में स्त्रियों के साम्यवाद का समर्थन किया है। प्लेटो द्वारा प्रतिपादित साम्यवाद के दो रूप इस प्रकार हैं। संपत्ति विषयक साम्यवाद। प्लेटो ने अभिभावक वर्ग के लिए संपत्ति विषयक साम्यवाद का प्रतिपादन करते हुए कहा है कि पहली बात तो यह है कि उनके पास तो केवल उतनी ही संपत्ति होगी जितनी जीवन के लिए नितांत अनिवार्य है। न तो केवल उनके पास अपना कोई घर होगा और न कोई ऐसा गोदाम जो सबके लिए खुला ना हो। उन्हें सामान्य भोजनालयों में भोजन करना चाहिए। सिपाहियों की तरह डेरों में रहना चाहिए और केवल ये ही ऐसे नागरिक हैं जिन्हें सोना चांदी छूना तक ना चाहिए। इसी में उनकी मुक्ति है और ऐसा करने से वे राज्य के रक्षक बन सकेंगे। प्लेटो के संपत्ति विषयक साम्यवाद की कुछ विशेषताएँ हैं। सर्वप्रथम, ये साम्यवाद सभी नागरिकों के लिए नहीं, वरन केवल शासक और सैनिक वर्ग के लिए है। इसका उद्देश्य यद्यपि संपूर्ण समाज का कल्याण है, किंतु इसे संपूर्ण समाज के द्वारा व्यवहार में नहीं लाया जाता है। द्वितीय, इनका उद्देश्य राजनीतिक है, आर्थिक नहीं। आधुनिक साम्यवाद की तरह इसका उद्देश्य आर्थिक विषमता दूर करना नहीं, वरन राजनीति और शासन व्यवस्था को दोषमुक्त करना है। तृतीय, प्लेटो का साम्यवाद भोग का नहीं, वरन त्याग का मार्ग है। ये समाज के शासक वर्ग को कंचन और कामिनी का मोह छोड़कर जन कल्याण में रत रहने के लिए प्रेरित करता है। फोस्टर के शब्दों में प्लेटो के संरक्षक वर्ग को सामूहिक रूप से संपत्ति का स्वामित्व ग्रहण करना नहीं, वरन इसका त्याग करना है। Footnote two, Plato's guardians are not to own property in common but to renounce it in common. By Foster, Political Philosophy, page 91, note completed. प्लेटो ने संपत्ति विषयक साम्यवाद का समर्थन निम्नलिखित आधारों पर किया है। पहला, मनोवैज्ञानिक आधार। प्लेटो आत्मा के तीन तत्व या विशेष गुण मानता है, विवेक, शौर्य और इंद्रिय तृष्णा। इन तीन गुणों के आधार पर प्लेटो ने समाज को तीन वर्गों में बांटा है, शासक, सैनिक और उत्पादक वर्ग। उनके न्याय के विचार के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए और शासक तथा सैनिक वर्ग ऐसा कर सके। इसके लिए ये जरूरी है कि इन दोनों वर्गों के द्वारा आर्थिक वृत्तियों का परित्याग किया जाए, क्योंकि यदि वे ऐसा नहीं करेंगे तो वे अपना कर्तव्य पालन नहीं कर सकेंगे। इस प्रकार शासक वर्ग में विशुद्ध विवेक तथा सैनिक वर्ग में शौर्य को बनाए रखने के लिए इन वर्गों के संबंध में संपत्ति विषयक साम्यवाद को अपनाना आवश्यक हो जाता है। पृष्ठ संख्या बारह। दूसरा, दार्शनिक आधार। प्लेटो अपनी संपत्ति विषयक साम्यवाद का समर्थन विशेष कार्य के सिद्धांत थ्योरी ऑफ स्पेसिफिक फंक्शन के आधार पर भी करता है। इस सिद्धांत का आशय यह है कि जिन्हें शासन करने का कार्य, जो कि सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य है, सौंपा गया है, उन्हें ऐसे सभी सांसारिक तत्वों से बचकर रहना चाहिए जो शासन करने के कार्य में बाधा और विघ्न डालते हैं।
धन निश्चित रूप से एक ऐसे ही तत्व हैं, अतः अभिभावक वर्ग को इससे अलग रखा जाना चाहिए। ये वैसा ही विचार है जैसा कि आध्यात्मिक साहित्य में संतों के लिए मुद्रा और कंचन स्वर्ण का स्पर्श वर्जित किया गया है। तीसरा, राजनीतिक और व्यवहारिक आधार। प्लेटो का विचार है कि शासन की शक्ति उन्हीं व्यक्तियों के हाथों में होनी चाहिए जो सर्वाधिक गुण, वर्च्यू संपन्न हो। लेकिन यदि अभिभावक वर्ग को संपत्ति संग्रह की छूट दे दी जाए तो हो सकता है कि राजनीतिक पदों के लिए चुनाव का आधार गुण न रहकर संपत्ति हो जाए। राज्य में जिन लोगों के हाथ में राजनीतिक शक्ति है, यदि उनके कुछ निजी आर्थिक हित भी हो तो हो सकता है कि वे निस्वार्थ कर्तव्य पालन का मार्ग छोड़कर अपनी जेबें भरना तथा दूसरों का शोषण करना शुरू कर दे। इसलिए प्लेटो राजनीतिक और आर्थिक शक्तियों को अलग अलग रखना चाहता है। वह चाहता है कि जो लोग आर्थिक क्रियाओं में लगे हों, उनका राजनीतिक शक्ति में कोई भाग नहीं होना चाहिए और जिन लोगों के हाथों में राजनीतिक सत्ता हो, उनके कोई आर्थिक हित नहीं होने चाहिए। सेबाइन ने प्लेटो के इस तर्क के संबंध में कहा है, सरकार के ऊपर धन के दूषित प्रभाव का प्लेटो को इतना दृढ़ विश्वास था कि उसे दूर करने के लिए उसे स्वयं संपत्ति का ही विनाश करना पड़ा, जहाँ तक कि सैनिकों और शासकों का संबंध है। अरस्तु द्वारा प्लेटो के संपत्ति विषयक साम्यवाद की आलोचना। प्लेटो के शिष्य अरस्तु ने प्लेटो के संपत्ति विषयक साम्यवाद की निम्न प्रकार से आलोचना की है। पहला, ये धारणा मानवीय प्रकृति की मूलभूत प्रवृत्तियों की अवहेलना करती है। प्रत्येक मानव में निजी संपत्ति रखने तथा उसमें वृद्धि करने की स्वाभाविक प्रवृत्ति होती है और इससे समाज की प्रगति होती है। किंतु साम्यवाद में निजी संपत्ति की व्यवस्था न होने के कारण व्यक्ति में पुरुषार्थ की भावना नहीं रहती और समाज का विकास रुक जाता है। दूसरा, प्लेटो का साम्यवाद उत्पादक वर्ग पर लागू नहीं किया गया है, जिसकी संख्या समस्त जनसंख्या की आधे से अधिक होती है। इस प्रकार ये राज्य को दो विषम समुदायों में बांट देता है, जिससे देश की एकता बनाए रखना असंभव हो जाता है। तीसरा, इससे परोपकार और उदारता की श्रेष्ठ मानवीय संभावनाएँ नष्ट हो जाएँगी, क्योंकि व्यक्ति परोपकार संबंधी कार्य व्यक्तिगत संपत्ति के आधार पर ही कर सकता है। चौथा, प्लेटो राज्य की एकता बनाए रखने तथा उसे प्रगति की ओर बढ़ाने के लिए व्यक्तिगत संपत्ति का अंत करना चाहता है, किंतु अरस्तु के अनुसार ये एकता उपयुक्त शिक्षा द्वारा ही स्थापित हो सकती है, न कि साम्यवाद द्वारा।
पाँच, इसमें राज्य की एकता पर आवश्यकता और औचित्य से अधिक बल दिया गया है। अरस्तु को प्लेटो के साम्यवाद में अति दिखाई पड़ती है, जो पॉलिस को स्वर्ग बनाने के बजाय उसे नष्ट कर देती है। छह, साम्यवाद जीवन के सामान्य अनुभव के विरुद्ध है। सात, प्लेटो के साम्यवाद में सामान्य जन की अवहेलना के परिणाम स्वरूप उदासीनता, अकुशलता और कम उत्पादन के परिणाम प्रकट होंगे। अरस्तु के अनुसार प्लेटो का साम्यवाद आध्यात्मिक बुराइयों का भौतिक निदान material cure for spiritual diseases है, जिसके परिणाम आशा अनुकूल नहीं हो सकते। आठ, प्लेटो का साम्यवाद समाज की बेदी पर व्यक्ति का बलिदान कर देता है। पृष्ठ संख्या तेरह। परिवार विषयक साम्यवाद या स्त्रियों का साम्यवाद। अभिभावक वर्ग के लिए निजी संपत्ति का निषेध करने के साथ साथ प्लेटो उन्हें निजी परिवार से भी वंचित कर देता है। प्लेटो का विचार है कि अभिभावक वर्ग कुशलतापूर्वक अपने कर्तव्यों का पालन कर सके। इसके लिए उन्हें संपत्ति के मोह के साथ साथ परिवार और स्त्रियों के मोह से भी मुक्त किया जाना चाहिए। वस्तुतः परिवार का विचार संपत्ति की धारणा पर ही आश्रित होने के कारण परिवार विषयक साम्यवाद संपत्ति के साम्यवाद का ही तार्किक परिणाम है। प्लेटो ने संपत्ति के साम्यवाद की अपेक्षा परिवार विषयक साम्यवाद का अधिक विस्तार के साथ निरूपण किया है। प्लेटो ने इस सिद्धांत का स्वरूप बदलाते हुए कहा है, अभिभावक वर्ग के स्त्री या पुरुषों में कोई भी अपना निजी परिवार नहीं बनाएगा। कोई भी किसी के साथ स्थायी रूप से व्यक्तिगत रूप में सहवास नहीं कर सकेगा। स्त्रियाँ सबकी समान रूप से पत्नियाँ होंगी, इनकी संतानें भी समान रूप से सबकी होंगी। न तो माता पिता अपनी संतान को जान सकेंगे और न संतान माता पिता को। प्लेटो ने अपनी इस योजना के पक्ष में निम्नलिखित युक्तियाँ दी है। पहला, अभिभावक वर्ग को पारिवारिक मोह से मुक्त करना। प्लेटो परिवार को एक ऐसी घातक संस्था मानता है जो व्यक्तियों में संकीर्ण मनोवृत्ति तथा प्रबल स्वार्थपूर्ण भावनाएँ उत्पन्न करती हैं। इसके अतिरिक्त पारिवारिक मोह तथा चिंताओं में फंसकर व्यक्ति सार्वजनिक कर्तव्यों के संपादन में वैसी सजगता का परिचय नहीं दे सकता, जैसी सजगता अभिभावक वर्ग के व्यक्तियों में होनी चाहिए। अतः प्लेटो अभिभावक वर्ग के लिए परिवार की व्यवस्था का अंत करना चाहता है। दूसरा, राज्य में एकता स्थापित करने हेतु। परिवार व्यक्तियों में मेरे तेरे की भावना उत्पन्न करता है और इस भावना के परिणाम स्वरूप अभिभावक वर्ग के व्यक्ति सत्ता प्राप्ति के लिए संघर्ष करते रहते हैं। प्लेटो राज्य के हित में पारस्परिक संघर्ष की इस प्रवृत्ति का अंत आवश्यक मानता है। अतः प्लेटो अभिभावक वर्ग के समस्त स्त्री पुरुषों को एक ही परिवार के रूप में परिणत करके राजनीतिक एकता की प्राप्ति करना चाहता है। तीसरा, नारियों की मुक्ति तथा समान अधिकार।
प्लेटो के समय में एथेंस का सार्वजनिक जीवन पुरुषों तक ही सीमित था और इसमें स्त्रियों का प्रवेश वर्जित था। उनका कार्य केवल घर की चार दीवारी में रहकर बच्चों का पालन पोषण करना था। राज्य की सेवा के लिए बच्चों को जन्म देने में विवाह एक साधन और पत्नी एक उपकरण मानी जाती थी। प्लेटो कहता है, परिवार एक ऐसा स्थान है जहाँ मनुष्य की प्रतिभा का हनन होता है तथा पत्नी की मानसिक शक्ति चौके चूल्हे में बर्बाद हो जाती है। Footnote one A place of wasted talents and warped powers, where the mind of the wife is wasted on the service of the table. By Jowett's translation, Plato Republic, Book 5th, page 184, note completed. प्लेटो स्त्रियों के इस हीन जीवन का अंत करना चाहता था। उसका विचार था कि स्त्रियाँ भी पुरुषों के समान ही सार्वजनिक क्षेत्र में कार्य करने के लिए उपयुक्त हैं और उन्हें इस बात का अवसर दिया जाना चाहिए। वह स्त्रियों की मुक्ति के लिए भी अभिभावक वर्ग को परिवार से पूर्णतया वंचित करना चाहता है। चार, श्रेष्ठ संतति की प्राप्ति। प्लेटो का विचार है कि स्त्री पुरुषों का संसर्ग भी व्यक्तिगत इच्छाओं की तुष्टि के लिए नहीं, वरन राज्य के व्यापक हितों को दृष्टि में रखकर होना चाहिए। राज्य के हित में ये ज़रूरी है कि आने वाली संतति श्रेष्ठ नस्ल की हो, और इस लक्ष्य की प्राप्ति का उपाय ये है कि उचित आयु के केवल सर्वोत्तम स्त्रियों और पुरुषों को ही विवाह सूत्र में बांधा जाए। प्लेटो चाहता है कि इस संबंध में राज्य को उसी सिद्धांत पर अमल करना चाहिए, जिस पर कि एक पशुपालक करता है। अर्थात एक श्रेष्ठ नर को उतनी मादाओं और एक श्रेष्ठ मादा को उतने नरों के साथ जोड़ देना चाहिए, जितने कि वे सुगमतापूर्वक संभाल सके। इस प्रकार के क्षणिक संसर्ग से उत्पन्न होने वाले बच्चों का पालन पोषण राज्य अपने शिशु गृहों में करेगा। बार्कर के अनुसार प्लेटो के लिए यही पर्याप्त नहीं है कि बच्चे की शिक्षा दीक्षा भली प्रकार हो, वरन उसका जन्म भी उचित रूप में चुने हुए और स्वस्थ पूर्वजों से होना चाहिए। स्वयं प्लेटो के शब्दों में शिक्षा दीक्षा का कार्य जन्म से पूर्व ही आरंभ हो जाना चाहिए। Footnote two Education should begin before birth by Laws, page 789 note completed. इस प्रकार प्लेटो की परिवार विषयक साम्यवाद की योजना एक साथ अनेक उद्देश्यों की पूर्ति के लिए है। इसके आधार पर अभिभावक वर्ग अपने सार्वजनिक कर्तव्य का भलीभांति पालन कर सकता है। राज्य में एकता आती है, संतति का सुधार होता है और इससे स्त्रियों को मुक्ति तथा राज्य की सेवा के लिए अवसर प्राप्त होता है। पृष्ठ संख्या चौदह। अरस्तु द्वारा परिवार विषयक साम्यवाद की आलोचना।
प्लेटो का परिवार विषयक साम्यवाद एक नवीन कल्पना है और सैद्धांतिक तथा व्यवहारिक दृष्टि से इसके औचित्य पर अनेक संदेह किए जा सकते हैं। प्लेटो के शिष्य अरस्तु ने निम्नलिखित आधारों पर इस योजना की प्रबल आलोचना की थी। पहला, प्लेटो अपने परिवार विषयक साम्यवाद की योजना के अंतर्गत स्त्री और पुरुष के आधारभूत अंतर को दृष्टि में नहीं रखता है। प्लेटो स्त्री और पुरुष में लिंग भेद के अतिरिक्त और कोई अंतर नहीं पाता। एक दृष्टांत द्वारा वे सिद्ध करता है कि कुतिया भी कुत्ते की भांति एक अच्छी पहरेदार हो सकती है, परंतु उसका ये दृष्टांत दुर्बल प्रतीत होता है। जैसा कि बार्कर ने लिखा है, स्त्री की प्रकृति में लिंग एकमात्र तथ्य नहीं है जिसमें और केवल जिसमें ही वह पुरुष से भिन्न है, अपितु वह तो उसके समस्त जीवन को प्रभावित करता है। Footnote one The fact of sex is not one isolated thing in woman's nature, in which and in which alone she differs from men, it colors her whole being. By Barker, Ibid, page 225, note completed. दूसरा, स्त्री और पुरुष की अस्थायी संबंध की योजना प्रस्तावित करते हुए प्लेटो पति पत्नी के संबंधों की पवित्रता को भुला देता है। पति और पत्नी का संपर्क केवल यौन संबंध के लिए नहीं होता, वरन ये संबंध तो संपूर्ण जीवन का आधार है। इस प्रकार उसका साम्यवाद मानव मनोविज्ञान की अवहेलना करता है और इस दृष्टि से अव्यवहारिक है। तीसरा, ये संदेहपूर्ण है कि राज्य के माध्यम से संसर्ग स्थापित कर बुद्धिमानों, सदाचारियों और बलवानों की एक जाति उत्पन्न की जा सकेगी। अनाथ बालक अधिक लाडले और मानव जाति के दुर्बल नमूने सिद्ध होंगे। प्लेटो एक संदिग्ध हित के लिए एक मान्यता प्राप्त संस्था को समाप्त करता है, जो सदाचार का स्रोत और नागरिकता के गुणों की श्रेष्ठ पाठशाला है। चार, जो वस्तु सबकी होती है, उसकी परवाह करना कोई भी अपना उत्तरदायित्व नहीं समझता। प्लेटो की व्यवस्था में जब बच्चे सबके समझे जाएँगे तो उनका लालन पालन वैसे प्रेम, दुलार, ममता और सावधानी में नहीं हो सकता, जैसा वर्तमान परिवार व्यवस्था में होता है। अरस्तु इस बात को दृष्टि में रखते हुए लिखता है, प्लेटोवादी पुत्र होने की अपेक्षा तो निकट संबंधी होना कहीं अधिक उत्तम है। Footnote two It is far better to be a cousin than a Platonic son. By Arastu. पाँच, प्लेटो के साम्यवाद में अभिभावक वर्ग को पारिवारिक सुख से वंचित कर दिया गया है। इससे अभिभावक वर्ग प्रसन्न नहीं रह सकेगा और न ही वह अपने सार्वजनिक कर्तव्य को संपादन भलीभांति कर सकेगा। छह, उत्तम संतान उत्पन्न करने के लिए प्लेटो ने अपनी साम्यवादी व्यवस्था को पशु जगत के उदाहरणों से पुष्ट करने का प्रयत्न किया है, किंतु पशु जगत के नियमों को मानवीय जीवन पर लागू करना किसी भी दृष्टि से उचित नहीं कहा जा सकता।
सात, प्लेटो ने इस व्यवस्था का प्रतिपादन राज्य में एकता स्थापित करने के लिए किया है, परंतु प्लेटो के साम्यवाद में स्त्रियों को लेकर झगड़े निश्चित रूप से बहुत अधिक बढ़ जाएँगे। आठ, स्त्रियों का साम्यवाद संयम के गुण को नष्ट कर देगा, जो कि श्रेष्ठ चरित्र का एक अत्यंत आवश्यक तत्व है। नौ, प्लेटो की व्यवस्था में अत्यंत निकट संबंधियों या स्वयं अपने ही रक्त से संबंधित व्यक्तियों के साथ अपवित्र कार्य होने की आशंका है। दस, प्लेटो की व्यवस्था के अंतर्गत व्यक्तियों को उस क्षेत्र में केवल एक साधन बना दिया गया है, जिसमें स्वाभाविक रूप से व्यक्ति के द्वारा साध्य होने का दावा किया जा सकता है। ग्यारह, प्लेटो की व्यवस्था का अभिभावक वर्ग पारिवारिक जीवन के व्यवहारिक अनुभव से वंचित रहेगा और उसके द्वारा उत्पादक वर्ग के व्यक्तियों की सामाजिक आवश्यकताओं और समस्याओं को ठीक रूप से नहीं समझा जा सकेगा। ऐसे व्यक्ति योग्य शासक के रूप में कार्य कर सकेंगे, ये बात बहुत संदेहपूर्ण है। पृष्ठ संख्या पंद्रह। प्लेटोवादी साम्यवाद के पक्ष में सैद्धांतिक दृष्टि से चाहे कुछ भी क्यों न कहा जाए, उसकी व्यवहारिकता नितांत संदेहास्पद है। समाज के एक पक्ष को साम्यवाद की परिधि में लाना और दूसरे को उससे मुक्त रखना अपने आप में नितांत त्रुटिपूर्ण है। परिवार विषयक साम्यवाद की अव्यवहारिकता तो इस बात से भी स्पष्ट हो जाती है कि अब तक व्यवहार में इसे कहीं पर भी अपनाया नहीं जा सका है। प्लेटो के साम्यवाद की आधुनिक साम्यवाद से तुलना। प्लेटो ने साम्यवाद की वैसी ही विधिवत विवेचना की है, जैसी कि कार्ल मार्क्स या किसी और विचारक ने की थी। इसी आधार पर अनेक लेखकों के द्वारा प्लेटो को पश्चिमी जगत का प्रथम साम्यवादी विचारक माना गया है। प्लेटो के साम्यवाद और आधुनिक साम्यवाद के बीच निम्न समानताएँ देखी जा सकती है। पहला, दोनों ही साम्यवादों का लक्ष्य राज्य में न्याय की व्यवस्था कर वर्ग संघर्ष को दूर करना है, जिससे राज्य में राजनीतिक एकता और सामाजिक भाईचारे की भावना स्थापित हो सके। दूसरा, दोनों ही व्यक्ति और राज्य के पारस्परिक संबंधों में राज्य को सर्वोपरि मानते हैं और व्यक्ति की तुलना में राज्य को प्रधानता देते हैं। तीसरा, प्लेटो व आधुनिक साम्यवादी दोनों ही राज्य के हित में व्यक्ति की स्वार्थी प्रवृत्ति पर नियंत्रण आवश्यक समझते हैं। चौथा, दोनों सार्वजनिक तथा सामाजिक हित में ही व्यक्ति का हित समझते हैं। पाँच, दोनों राज्य में शक्ति तथा पदों के लिए प्रतिद्वंदता को समाप्त करना चाहते हैं। छह, दोनों राज्य के विभिन्न वर्गों के बीच आर्थिक प्रतियोगिता को समाप्त करने के पक्ष में हैं। दोनों विचारधाराओं की उपयुक्त समानताओं को दृष्टि में रखते हुए ही संभवतया मैक्सी ने लिखा है, यदि प्लेटो आज जीवित होते तो वे आधुनिक साम्यवादियों से भी प्रबल साम्यवादी होते। फुटनोट वन, Were he alive today, Plato would have been the reddest of reds. By Maxey, Ibid, page 55, note completed. असमानताएँ। यद्यपि दोनों विचारधाराओं में कुछ समानताएँ हैं, लेकिन इसके साथ ही इनमें असमानताएँ भी हैं और असमानताएँ अधिक महत्वपूर्ण तथा आधारभूत हैं। प्रमुखतया निम्न असमानताओं का उल्लेख किया जा सकता है। पहला, लक्ष्य का भेद। प्लेटो के साम्यवाद का लक्ष्य राजनीतिक है और वह विशिष्ट प्रकार की आर्थिक योजना के आधार पर राज्य में भ्रष्टाचार तथा कुशासन को दूर कर सुशासन स्थापित करना तथा राज्य में एकता को बनाए रखना चाहता है। आधुनिक साम्यवाद का प्रधान लक्ष्य आर्थिक है और वे विशेष प्रकार की राजनीतिक व्यवस्था के आधार पर आर्थिक शक्ति का न्यायपूर्ण वितरण करना चाहता है। दूसरा, वर्गीय आधार पर भेद। प्लेटो का साम्यवाद जैसा कि नेटार्प ने कहा है, अर्ध साम्यवाद हाफ़ कम्युनिज्म है, क्योंकि ये शासक तथा सैनिक वर्ग पर ही लागू होता है, जिसकी संख्या संपूर्ण जनसंख्या की आधे से भी कम होती है। किंतु आधुनिक साम्यवाद इस अर्थ में सर्वव्यापी है कि वह राज्य के सभी नागरिकों पर लागू होता है। तीन, आर्थिक ढांचे के संबंध में भेद। प्लेटो का साम्यवाद राज्य के आर्थिक ढांचे को बिल्कुल अपरिवर्तित रखता है। कोई भी उत्पादक या उत्पादन क्रिया का कोई भी अंग इससे प्रभावित नहीं होता। किंतु आधुनिक साम्यवाद राज्य के आर्थिक ढांचे को पूर्णतया परिवर्तित कर देता है। चार, उपभोग व्यवस्था के संबंध में भेद। प्लेटो का साम्यवाद उपभोग के पदार्थों को प्रभावित करता है। इसका उत्पादन के साधनों से कोई संबंध नहीं है। अभिभावक वर्ग सामूहिक रूप से भोजन, वस्त्र और निवास का ही उपयोग करता है। भूमि या पूंजी का नहीं। आधुनिक समाजवाद या साम्यवाद उत्पादन के साधनों के सामूहिक स्वामित्व से ही अधिक संबंधित है। प्लेटो के विपरीत ये उपभोग पदार्थों में निजी संपत्ति की व्यवस्था को बनाए रखता है। पृष्ठ संख्या सोलह। पाँच, राजनीतिक और आर्थिक शक्तियों के एकीकरण के संबंध में भेद। प्लेटो का विचार है कि राजनीतिक और आर्थिक शक्तियों का एकीकरण राज्य को नष्ट कर देगा और इसी कारण उसने इस प्रकार के एकीकरण को रोका है। लेकिन आधुनिक साम्यवाद उत्पादक वर्ग को ही राजनीतिक शक्ति प्रदान करना चाहता है। सर्वहारा वर्ग के अधिनायकत्व का तात्पर्य है कि श्रमिक वर्ग के हाथ में ही राजनीतिक शक्ति हो। छह, आधारभूत स्वरूप का भेद। प्लेटो का साम्यवाद अपने स्वरूप में आध्यात्मिक है।
बार्कर के शब्दों में, ये समर्पण का मार्ग है और इस समर्पण की मांग सर्वोत्तम और केवल सर्वोत्तम मनुष्य से ही की गई है। Footnote two it is the way of surrender and it is a surrender imposed on the best and only on the best. By Barker, Ibid, page 212. Note completed. उसने अभिभावक वर्ग को समस्त निजी संपत्ति से वंचित कर दिया है, क्योंकि निजी संपत्ति को सार्वजनिक क्षेत्र के कर्तव्य पालन की एक बाधा समझा गया है। किंतु आधुनिक साम्यवाद पूर्णतया भौतिक है और वह संपत्ति की वांछनीयता को स्वीकार करते हुए उसके वितरण पर बल देता है। सात, पारिवारिक साम्यवाद के संबंध में भेद। प्लेटो के साम्यवाद में संपत्ति की सामूहिक व्यवस्था के साथ साथ स्त्रियों की भी सामूहिक व्यवस्था की गई है। किंतु आधुनिक साम्यवाद स्त्रियों के संबंध में इस प्रकार की किसी व्यवस्था का प्रतिपादन नहीं करता। आठ, नगर राज्य और अंतर्राष्ट्रीयता का भेद। प्लेटो के साम्यवाद का प्रतिपादन यूनान के छोटे छोटे नगर राज्यों की दृष्टि में रखकर ही किया गया है। उसके लिए ये नगर राज्य उच्चतम प्रकार के सामाजिक संगठन है और उसने कभी विश्व व्यवस्था के संबंध में सोचा ही नहीं है। किंतु आधुनिक साम्यवाद एक ऐसी नवीन व्यवस्था स्थापित करना चाहता है, जिसमें राष्ट्रीय राज्यों का कोई अस्तित्व नहीं होगा। वे समस्त विश्व के मजदूरों की आधारभूत एकता में विश्वास करते हैं। वस्तुतः प्लेटो का साम्यवाद आधुनिक साम्यवाद से इतना अधिक भिन्न है कि टेलर के इस कथन को स्वीकार करना पड़ता है कि रिपब्लिक के समाजवाद और साम्यवाद के संबंध में बहुत कुछ कहे जाने के बावजूद वस्तुतः इस ग्रंथ में न तो समाजवाद पाया जाता है और न ही साम्यवाद। दार्शनिक राजाओं का शासन। फोस्टर के अनुसार प्लेटो के संपूर्ण राजनीतिक दर्शन में सर्वाधिक मौलिक धारणा दार्शनिक राजाओं का शासन है। तत्कालीन एथेंस के कुलीन वर्ग में उत्पन्न होने के कारण संभवतः प्लेटो राजनीति में प्रवेश करने का इच्छुक था, किंतु उसने तत्कालीन राजनीतिक समाज की जो बुराइयाँ देखी, उससे वह राजनीति से विमुख हो गया और उसने स्वयं राजनीतिक जीवन व्यतीत करने की अपेक्षा राजनीति से अलग रहते हुए राजनीतिक जीवन की बुराइयों को दूर करने के उपायों पर विचार किया। पर्याप्त मनन के बाद उसने इस विचार को अपनाया कि सर्वाधिक बुद्धि संपन्न व्यक्तियों के द्वारा ही शासन की उन बुराइयों का उपचार हो सकता है। अपने इस विचार का प्रतिपादन करते हुए उसने रिपब्लिक में लिखा है, हमारे नगर राज्यों में तब तक कष्टों का अंत नहीं होगा जब तक कि दार्शनिक राजा न होंगे या इस संसार के नरेशों और युवराजों में दर्शन की भावना और सत्ता न होगी। इस संबंध में प्लेटो की विचारधारा सुकरात के इस विश्वास पर आधारित है कि दर्शन ही आत्मा की देखभाल की कला है। Footnote two philosophy is tendance of the soul.
By Socrates. Note completed. यद्यपि प्लेटो सामान्यतया एक ही दार्शनिक राजा का शासन स्थापित करने के पक्ष में है, किंतु उसका विचार है कि यदि किसी राज्य में दार्शनिक राजा के समान ही शिक्षा, चरित्र की श्रेष्ठता और दूरदर्शिता से संपन्न व्यक्ति हो तो दार्शनिक राजा को इनके साथ मिलकर शासन का संचालन करना चाहिए। प्लेटो का दार्शनिक शासक राज्य के हितों के साथ स्वयं अपने हितों का पूर्ण तादात्म्य स्थापित कर लेता है। उसके अपने कोई हित नहीं होते और वह संपूर्ण समुदाय के हितों को ही दृष्टि में रखता है। उसमें तृष्णा तथा ऐन्द्रियिक विषयों को भोगने की लालसा नहीं होती। उसमें श्रेष्ठ आत्मा के सभी गुण होते हैं। वह सत्य का अन्वेषक है और तब तक अपना प्रयत्न जारी रखता है जब तक कि उसे सच्चा ज्ञान प्राप्त नहीं हो जाता। वह सत्य, शिव और सुंदरम का मूर्तिमान स्वरूप होता है। प्लेटो का दार्शनिक शासक और उसकी निरंकुशता उसकी आधारभूत मान्यताओं का स्वाभाविक और न्यायसंगत परिणाम है। यदि हम उसकी इन मान्यताओं को मान लें कि पहला, ज्ञान और धर्म पर्यायवाची शब्द है, नॉलेज इन वर्च्यू। दूसरा, वास्तविक अथवा वैज्ञानिक ज्ञान तथा कोरा विश्वास या मत अलग अलग चीज़ें हैं और प्रथम द्वितीय से श्रेष्ठ है तो रिपब्लिक का सारा भवन जिसके शिखर पर एक निरंकुश और स्वेच्छाचारी शासक स्थित है, हमें पूर्णतया तर्कपूर्ण और न्यायसंगत प्रतीत होगा। चीनी दार्शनिक कन्फ्यूशियस की भांति प्लेटो की भी धारणा थी कि दार्शनिक राजा के शासन में कानून की कोई आवश्यकता नहीं होगी। कन्फ्यूशियस ने लिखा है कि जहाँ राजा सद्गुणी है, वहाँ कानून अनावश्यक है और जहाँ राजा सद्गुणी नहीं है, वहाँ कानून निरर्थक है। Footnote one Where the prince is virtuous, laws are unnecessary. Where the prince is not virtuous, laws are useless. By Confucius, quoted by Weber, Ibid, page 27, note completed. विशुद्ध और निरपेक्ष तत्व ज्ञान को आप लिखित कानून के अधीन नहीं कर सकते, जो परंपरागत होने के कारण सदा सापेक्षित होता है और जिसका औचित्य कभी भी असंदिग्ध नहीं हो सकता। इस संबंध में बार्कर का ये कथन पूर्णतया सत्य है कि दार्शनिक राजा प्लेटोवादी राज्य रचना की समस्त पद्धति का न्यायसंगत परिणाम है, वह कोई बाहर से थोपी हुई चीज़ नहीं है। पृष्ठ सत्रह। प्लेटो द्वारा प्रतिपादित दार्शनिकों के शासन की एक विशेषता यह है कि दार्शनिक शासन या शासकों को शासन करने की पूर्ण शक्ति प्राप्त है। वह कानून, परंपरा या जनमत के अधीन नहीं है, लेकिन दार्शनिक शासक की ये निरंकुशता असीमित नहीं है, वह संविधान के मूल प्रबंधों से स्वतंत्र नहीं है। इसके साथ ही प्लेटो ने अपने दार्शनिक शासक को विशेष रूप से निम्नलिखित चार नियमों के पालन हेतु बाध्य बताया है। पहला, दार्शनिक शासक को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि राज्य में धन और संपत्ति की असमानताएँ बहुत अधिक विषम न हो जाए, क्योंकि इससे अनेक प्रकार की बुराइयाँ उत्पन्न हो जाती है। दूसरा, दार्शनिक शासक द्वारा राज्य का आकार इतना ही बनाए रखा जाना चाहिए कि राज्य की एकता और आत्मनिर्भरता बनी रहे। तीसरा, उन्हें न्याय की ऐसी व्यवस्था बनाए रखनी चाहिए कि प्रत्येक व्यक्ति अपने निश्चित कर्तव्यों का पालन करता रहे। चौथा, शासक के द्वारा राज्य की शिक्षा व्यवस्था में परिवर्तन नहीं किया जाना चाहिए। दार्शनिक शासकों के संबंध में विशेष बात यह है कि उनका जीवन भोग का नहीं, वरन त्याग और समर्पण का जीवन है। यद्यपि उन्हें राजनैतिक शक्ति प्राप्त होगी, किंतु उनके अपने व्यक्तिगत हित, संपत्ति या परिवार नहीं होगा। आलोचना, प्लेटो के दार्शनिक राजाओं के शासन की धारणा में अनेक गंभीर दोष हैं, जिनका उल्लेख निम्न प्रकार से किया जा सकता है। पहला, निरंकुश शासन का मार्ग प्रशस्त करना। प्लेटो ने दार्शनिक शासक को शासन की असीमित शक्ति देकर निरंकुश शासन का मार्ग प्रशस्त कर दिया है। यद्यपि प्लेटो ने शासक पर चार प्रतिबंधों का उल्लेख किया है, किंतु ये प्रतिबंध ऐसे नहीं है कि उसे निरंकुश बनने से रोक सके। शासक को असीमित सत्ता प्रदान करने का परिणाम जनहित की दृष्टि से अच्छा नहीं हो सकता। सत्ता का मद स्वाभाविक है और प्लेटो ने दार्शनिक को निरंकुश शासन का अधिकार देकर उनके सत्ता के मद से दूषित और भ्रष्ट होने की आशंका बढ़ा दी है। लॉर्ड एक्टन के शब्दों में सत्ता मनुष्य को भ्रष्ट करती और निरंकुश सत्ता पूर्ण रूप से भ्रष्ट कर देती है। ऐसी स्थिति में दार्शनिकों का स्वेच्छाचारी शासन वे ही दुष्परिणाम उत्पन्न करने वाला होगा, जिनके निवारण के लिए प्लेटो ने दार्शनिक राजा के शासन की व्यवस्था की है। दूसरा, नागरिकों की स्वतंत्रता और स्वविवेक का अंत। दार्शनिक राजा को शासन की संपूर्ण शक्ति प्रदान कर प्लेटो ने राज्य के नागरिकों की स्वतंत्रता और स्वविवेक का अंत कर दिया है। प्लेटोवादी राज्य के नागरिक तो राज्य की मशीन के जड़ पुर्जे बनकर रह जाते हैं, जिनकी अपनी कोई चेतना शक्ति नहीं होती। मानव को जड़ की स्थिति या पशुओं की सी स्थिति में पहुँचाने वाली व्यवस्था को किसी भी रूप में श्रेष्ठ नहीं कहा जा सकता। तीसरा, प्रजातांत्रिक समानता के सिद्धांत की अवहेलना। उसका ये विचार कि गुण और ज्ञान के धनी तो केवल कुछ ही व्यक्ति होते हैं, प्रजातांत्रिक समानता के आधुनिक सिद्धांत के विरुद्ध है। वह अरस्तु की इस बात में जो सामान्यतया अधिक सत्य है, विश्वास नहीं करता कि संपूर्ण सामूहिक रूप से कुछ दार्शनिक संरक्षकों की तुलना में अधिक बुद्धिमत्ता रखता है।
पृष्ठ अठारह। चार, प्रतिनिध्यात्मक शासन का विरोध। प्लेटो का दार्शनिक राजाओं का सिद्धांत न केवल प्रत्यक्ष, वरन प्रतिनिध्यात्मक प्रजातंत्र को भी नितांत अस्वीकार कर देता है। पाँच, दार्शनिक वर्ग का शासन असंतुलित और अहितकार। प्लेटो के दार्शनिक शासक सार्वजनिक क्षेत्र के कर्तव्यों का उचित रूप में संपादन कर सकेंगे, इसमें भी बहुत अधिक संदेह है। अत्यधिक दार्शनिकता सनकीपन उत्पन्न करती है और सनकी व्यक्ति का शासन निश्चित रूप से अन्यायपूर्ण और असंतुलित ही होगा। इतिहास हमें ये बताता है कि अब तक ऑस्ट्रिया में जोसेफ द्वितीय जैसा जो दार्शनिक शासक हुए, उनका शासन जनहितकारी और लोकप्रिय नहीं रहा। इस संबंध में जोविट ने लिखा है कि दार्शनिक राजा या तो भविष्य में बहुत दूर तक देखने वाला होता है या अतीत में पीछे की ओर देखता है। वर्तमान की वास्तविकता से उसका कोई संबंध नहीं होता। Footnote one the philosopher king is apt to be looking into the distant future or back into the remote past and unable to see actions and events of the present. By Jowett, note completed. उनके द्वारा बिना किसी प्रकार की तैयारी और अनुभव के थोड़े ही समय में क्रांतिकारी परिवर्तन करने का प्रयत्न किया जा सकता है, जिसका परिणाम निश्चित रूप से अहितकर होगा। छह, विरोधाभासों से पूर्ण। प्लेटो का दार्शनिक शासक का सिद्धांत विरोधाभासों से भी पूर्ण है। एक ओर तो वह अपने दार्शनिक शासक को असीम अधिकार प्रदान करता है, दूसरी ओर वह उस पर चार सैद्धांतिक प्रतिबंध लगाता है। ये निश्चित रूप से एक विरोधाभास है और बार्कर ने तो इसे रिपब्लिक का सबसे बड़ा विरोधाभास कहा है। पुरुषों तथा स्त्रियों के समान शिक्षण तथा कार्य और पत्नियों के साम्यवाद के विरोधाभास से भी बड़ा। सात, स्वयं प्लेटो की महत्वाकांक्षा का प्रतिबिंब। कुछ आलोचकों की दृष्टि में प्लेटो स्वयं शासक बनना चाहता था और इस उद्देश्य से प्रेरित होकर ही उसने अपनी दार्शनिक शासक की धारणा का प्रतिपादन किया। पॉपर का कथन है कि दार्शनिक शासक प्लेटो स्वयं है और रिपब्लिक उसके शासक बनाए जाने का दावा है। वस्तुतः दार्शनिक शासक की कल्पना को वास्तविकता का रूप प्रदान करना सरल कार्य नहीं है। इसका प्रमाण ये है कि इतिहास में कभी भी ऐसे दार्शनिक शासक नहीं देखे गए हैं। स्वयं प्लेटो सिराक्यूज के डियोनीसियस को आदर्श दार्शनिक राजा बनाने के प्रयत्न में सफलता प्राप्त नहीं कर सके थे।
प्लेटो का आदर्श राज्य। प्लेटो ने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ रिपब्लिक में आदर्श राज्य का चित्रण किया है। आदर्श राज्य के स्वरूप का निर्धारण करने में उसने केवल इस दृष्टि से ही विचार किया है कि राज्य का स्वरूप कैसा होना चाहिए, और उसने इस बात को ध्यान में नहीं रखा है कि क्या विद्यमान राज्य आदर्श की इस अवस्था को प्राप्त कर सकते हैं। उसके लिए वस्तुतः ये एक नितांत गौण प्रश्न है। प्लेटो के आदर्श राज्य की प्रमुख विशेषताएँ इस प्रकार हैं। पहला, दार्शनिकों का शासन। प्लेटो के आदर्श राज्य की सर्वप्रमुख विशेषता दार्शनिकों का शासन है। प्लेटो के अनुसार दार्शनिक शासक राज्य के हितों के साथ स्वयं अपने हितों का पूर्ण तादात्म्य स्थापित कर लेता है और समुदाय के हितों की पूर्ति करना अपना सर्वप्रमुख तथा एकमात्र कर्तव्य समझता है। वह सत्य का अनवरत अन्वेषक होता है और उसमें एक श्रेष्ठ आत्मा के सभी लक्षण होते हैं। दूसरा, निरंकुशता असीमित नहीं। प्लेटो के आदर्श राज्य में शासक वर्ग को असीमित निरंकुशता प्राप्त नहीं है। यद्यपि दार्शनिक शासक पर लिखित कानून या जनमत का नियंत्रण नहीं है, लेकिन इस कारण इसे असीमित निरंकुशता नहीं कहा जा सकता। वे यूनानी साहित्य के प्रचलित अर्थों में स्वेच्छाचारी शासक नहीं हैं। दार्शनिक राजा इस बात के लिए बाध्य हैं कि वे संविधान के मूल प्रबंधों का पालन करें। तीसरा, आदर्श राज्य में न्याय। प्लेटो का आदर्श राज्य न्याय पर आधारित है। न्याय ही राज्य की एकता को बनाए रखने वाला सूत्र है। प्लेटो का कहना है कि समाज अथवा राज्य समाज की आवश्यकता और व्यक्ति की योग्यता को दृष्टि में रखते हुए प्रत्येक व्यक्ति के लिए कुछ कर्तव्य निश्चित करते हैं और प्रत्येक व्यक्ति द्वारा संतोषपूर्वक अपने अपने कर्तव्यों का पालन करना ही न्याय है। प्लेटो का आदर्श राज्य एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति अपने निश्चित कर्तव्यों का पालन करता है। पृष्ठ संख्या 19। चार, नागरिकों के तीन वर्ग। आदर्श राज्य के समस्त नागरिकों को तीन वर्गों में बांटा गया है। पहला, शासक वर्ग, दार्शनिक राजा का वर्ग। दूसरा, सैनिक वर्ग और तीसरा, उत्पादक वर्ग। ये वर्ग अपना विशेष कार्य करते हैं। दार्शनिक वर्ग राजनीतिज्ञता के कार्य से संबंधित है। सैनिक वर्ग राज्य की रक्षा के कार्य से संबंधित है और उत्पादक वर्ग श्रमिकों, कृषकों आदि के उपवर्गों में विभाजित होकर उत्पादक कार्यों में लगा हुआ है। प्लेटो ने प्रथम दो वर्गों, शासक वर्ग और सैनिक वर्ग को उच्च वर्ग या अभिभावक वर्ग का नाम दिया है। पाँच, कार्यात्मक विशेषीकरण का सिद्धांत। प्लेटो के आदर्श राज्य में कार्यात्मक विशेषीकरण का सिद्धांत लागू है। प्रत्येक व्यक्ति केवल उन्हीं कार्यों का संपादन करता है जिन्हें करने के लिए वह सर्वाधिक योग्य है।
छह, शिक्षा व्यवस्था पर शासकों का नियंत्रण। प्लेटो के आदर्श राज्य में शिक्षा शासकों के प्रत्यक्ष नियंत्रण में है। प्लेटो का विचार है कि शिक्षा राज्य की प्रकृति और आवश्यकताओं के अनुकूल हो। इसके लिए शिक्षा राज्य द्वारा सुनियोजित और नियंत्रित होनी चाहिए। सात, कुरुचिपूर्ण कला तथा साहित्य पर प्रतिबंध। प्लेटो के आदर्श राज्य में कला और साहित्य पर पर्याप्त नियंत्रण की व्यवस्था है। ये व्यवस्था इस उद्देश्य से है कि अनैतिक प्रभाव उत्पन्न करने वाली कोई भी वस्तु नवयुवक वर्ग के हाथों में ना पड़ जाए। उसका विचार है कि केवल श्रेष्ठ साहित्य और कलाएँ ही प्रकाश में आनी चाहिए। आठ, आदर्श राज्य में साम्यवादी व्यवस्था। प्लेटो के आदर्श राज्य में अभिभावक वर्ग के लिए संपत्ति और स्त्रियों के साम्यवाद की व्यवस्था की गई है। शासक और सैनिक वर्ग की ना तो अपनी कोई संपत्ति होती है और न ही परिवार। प्लेटो का विचार है कि ये साम्यवादी व्यवस्था ही ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न कर सकती है जिनमें अभिभावक वर्ग अपने कर्तव्यों का श्रेष्ठतापूर्वक संपादन कर सके। नौ, नर नारियों का समान अधिकार। आदर्श राज्य में प्लेटो नारियों को घर की चार दीवारी से बाहर निकालकर उन्हें शिक्षा, जीवन यापन, शासन आदि जीवन के सभी क्षेत्रों में पुरुष के समान अधिकार प्रदान करता है। दस, सर्वाधिकारवादी राज्य। प्लेटो का आदर्श राज्य अपनी प्रकृति में सर्वाधिकारवादी है, क्योंकि वह व्यक्ति के जीवन के सभी क्षेत्रों को अपने नियंत्रण में रखना चाहता है। प्लेटो की आदर्श राज्य संबंधी धारणा को व्यक्त करते हुए वेपर लिखते हैं कि उचित नेतृत्व, उचित सुरक्षा, उचित पोषण आदर्श राज्य के अपरिहार्य तत्व हैं। Footnote one proper leadership, proper protection, proper provision are indispensable to the good state. By Weber, C L Teacher Yourself Political Thoughts, page 28. Note completed. आदर्श राज्य की योजना के दोष। प्लेटो के आदर्श राज्य को एक ऐसा स्वप्नलोकीय राज्य कहा जाता है जिसकी स्थापना पृथ्वी पर संभव नहीं है। उसके द्वारा प्रस्तावित आदर्श राज्य की योजना की प्रमुख रूप से निम्नलिखित आलोचनाएँ की जा सकती हैं। पहला, स्वतंत्रता का निषेध। प्लेटो का आदर्श राज्य व्यक्तियों को आवश्यक स्वतंत्रता प्रदान नहीं करता है। वह इतना नियंत्रणकारी है कि इसमें व्यक्तियों की सभी प्रवृत्तियों का विकास संभव नहीं है। प्लेटो का आदर्श राज्य एक सर्वाधिकारवादी राज्य है और ये अपने स्वभाव से ही मानवीय स्वतंत्रता के हित में नहीं हो सकता है। दूसरा, कार्यात्मक विशेषीकरण की पद्धति अनुचित। प्लेटो के आदर्श राज्य का एक प्रमुख आधार कार्यात्मक विशेषीकरण की पद्धति या न्याय है। कार्यात्मक विशेषीकरण की पद्धति या न्याय के आधार पर मानवीय व्यक्तित्व का एक विशेष पक्ष ही विकसित हो पाता है और शेष व्यक्तित्व अप्रभावित रहता है।
हम ये कह सकते हैं कि प्लेटोवादी आदर्श राज्य में मानवीय व्यक्तित्व के सभी पक्षों के विकास की संभावना नहीं है। तीसरा, व्यक्ति और राज्य की समानता को अत्यधिक महत्व। प्लेटो ने अपनी आदर्श राज्य की धारणा में राज्य और व्यक्ति की समानता को अत्यधिक और अनुचित महत्व दिया है। मानवीय आत्मा के तीन तत्वों के आधार पर राज्य के नागरिकों को तीन वर्गों में बांटना वस्तु स्थिति से निश्चित रूप में भिन्न और अव्यवहारिक है। व्यक्ति और राज्य में इस प्रकार की समानताओं के निरूपण से अनेक शंकाएँ उत्पन्न होती है। पृष्ठ संख्या बीस। चार, उत्पादक वर्ग की नितांत उपेक्षा। प्लेटोवादी आदर्श राज्य की आलोचना का एक प्रमुख आधार ये है कि इसमें उत्पादक वर्ग की नितांत अपेक्षा की गई है। वे अन्य दोनों वर्गों के समान इनके लिए न तो विशेष शिक्षा की व्यवस्था करता है और न ही सामाजिक ढांचे में उनका महत्वपूर्ण स्थिति प्रदान करता है। उत्पादक वर्ग की ये शोचनीय अपेक्षा राज्य के अस्तित्व को ही नष्ट करने वाली है। प्लेटो इस बात को स्वीकार करता है कि निम्न वर्ग में उत्पन्न व्यक्तियों को अपनी योग्यता के आधार पर उच्च वर्ग में सम्मिलित होने का अधिकार मिलना चाहिए, लेकिन प्लेटो इस कार्य को संभव बनाने हेतु उत्पादक वर्ग के लिए समुचित शिक्षा सुविधाओं की व्यवस्था नहीं करता। पाँच, शासक वर्ग की निरंकुश सत्ता। प्लेटो के आदर्श राज्य में कानूनों और नियमों का पूर्ण अभाव है और इसमें दार्शनिकों को निरंकुश सत्ता सौंप दी गई है, जिसे किसी भी प्रकार उचित नहीं कहा जा सकता। इन व्यक्तियों को शिक्षा द्वारा चाहे कितना ही विवेकशील और बितरागी क्यों न बना दिया गया हो, अनियंत्रित शक्ति पा जाने पर मानवीय स्वभाव के अनुसार इसमें दोष आ जाना नितांत स्वाभाविक है। इसी आधार पर बार्कर ने प्लेटो के आदर्श राज्य को प्रबुद्ध निरंकुशवाद की संज्ञा दी है। छह, शासन के लिए आवश्यक तत्वों की उपेक्षा। प्लेटो ने आदर्श राज्य में शासन के लिए आवश्यक अनेक तत्वों की घोर उपेक्षा की है। उनके द्वारा कानूनों, सरकारी पद अधिकारियों की नियुक्ति, न्यायालयों का प्रबंध और अपराधियों को दंड देने की व्यवस्था का कोई वर्णन नहीं किया गया है। इन तत्वों की उचित व्यवस्था के बिना एक आदर्श राज्य का कार्य संचालन कठिन ही प्रतीत होता है। सात, दास प्रथा के संबंध में मौन। आदर्श राज्य की धारणा का एक बड़ा दोष प्लेटो का तत्कालीन समाज के प्रमुख लक्षण दास प्रथा के संबंध में मौन रहना है। ऐसा प्रतीत होता है कि प्लेटो ने इसे अपनी मौन स्वीकृति प्रदान कर दी है।
अरस्तु द्वारा आलोचना। अरस्तु ने अपने ग्रंथ पॉलिटिक्स में प्लेटो के आदर्श राज्य की धारणा की निम्नलिखित आधारों पर आलोचना की है। पहला, प्लेटो की साम्यवादी योजना मानवीय प्रकृति के मूल सिद्धांतों के विरुद्ध है। दूसरा, प्लेटो का राज्य में पूर्ण एकता का विचार राज्य के लिए विनाशकारक है, क्योंकि राज्य की प्रकृति का मूल तत्व ही बहुलता है। तीसरा, प्लेटो अपने आदर्श राज्य में निम्न वर्गों की बिल्कुल उपेक्षा करता है, जो कि राज्य की जनसंख्या का एक बहुत बड़ा भाग है। प्लेटो की ये उपेक्षा समाज को दो परस्पर विरोधी वर्गों में विभाजित कर सकती है। क्या प्लेटो का आदर्श राज्य काल्पनिक है? आदर्श राज्य की धारणा का महत्व। उपयुक्त आलोचनाओं के अतिरिक्त प्लेटो के आदर्श राज्य पर सबसे बड़ा आक्षेप ये किया जाता है कि प्लेटो स्वप्न दृष्टा था और उसकी रिपब्लिक में वर्णित राज्य ऐसा स्वप्नलोक्य है जिसकी इस पृथ्वी पर कहीं भी सत्ता नहीं है। स्वयं प्लेटो ने स्वीकार किया है कि साम्यवाद और दार्शनिकों के शासन पर आधारित आदर्श राज्य की क्रियान्विति सरल नहीं है, किंतु इसके बावजूद प्लेटो के आदर्श राज्य को मात्र काल्पनिक नहीं कहा जा सकता है। बार्कर के विचार अनुसार रिपब्लिक में राज्य के रोग का निदान और उपचार दोनों ही केवल किन्हीं पहले से कल्पित दार्शनिक सिद्धांतों के आधार पर निश्चित नहीं किए गए, वरन यूनानी जीवन के तथ्यों के आधार पर निर्धारित किए गए हैं। Footnote one The Republic is not only a deduction from first principles, it is also an induction from the facts of Greek life by E. Barker, Greek Political Theory, page 239, note completed. Barker के इस कथन की पुष्टि के निम्न आधार हैं। प्रथम, रिपब्लिक वास्तविक परिस्थितियों पर आधारित है। रिपब्लिक की आठवीं तथा नवीं पुस्तक में तत्कालीन यूनान की शासन प्रणालियों, स्पार्टा के वर्गतंत्र, ओलिगार्की और कीर्ति तंत्र, एथेंस के लोकतंत्र और सिराक्यूज के निरंकुश शासन का उल्लेख है। प्लेटो की दृष्टि में ये सभी विकृत शासन प्रणालियाँ हैं, क्योंकि इसमें विवेक पर अज्ञान और वासना के तत्वों की प्रधानता है। प्लेटो इन तत्कालीन राज्यों के रोग का निदान भी बतलाता है। प्लेटो के अनुसार वे निदान यह है कि शासन में विवेक या विशुद्ध बुद्धि, रीजन को सर्वोच्च स्थान दिया जाए और एक नवीन शिक्षा पद्धति तथा साम्यवाद की प्रणाली द्वारा वासना और उत्साह को विवेक द्वारा नियंत्रित किया जाए। इस प्रकार उसने वास्तविक परिस्थितियों के आधार पर शासन के रोगों का निदान प्रस्तुत किया है। सातवीं पुस्तक में बतलाई गई विभिन्न विषयों की शिक्षा उसकी अकादमी में वास्तव में दी जाती थी। उसके साम्यवाद की प्रणाली भी स्पार्टा तथा अन्य राज्यों में बहुत कुछ अंशों में पाई जाती थी।
पृष्ठ संख्या 21। द्वितीय, प्लेटो को मात्र कल्पनावादी न कहने का आधार ये है कि प्लेटो ने तत्कालीन राजनीति की बुराइयों को स्वयं देखा, अनुभव किया व भोगा था तथा वह इस स्थिति में क्रियात्मक सुधार करने की तीव्र इच्छा रखता था। उसकी व्यवहारिकता इसी बात से स्पष्ट है कि उसने अपनी साम्यवाद की योजना सभी राज्यवासियों पर लागू करने के बजाय शासक वर्ग तथा सैनिक वर्ग तक ही सीमित रखी है। अपने आदर्श राज्य के संबंध में प्लेटो भले ही आदर्शवादी या चाहे कुछ कल्पनावादी भी रहा हो, किंतु उसका ये आदर्श ऐसा है जिसकी व्यवहारिक जीवन में पथ प्रदर्शन के लिए आवश्यकता होती है और जिसका पश्चिम के राजनीतिक जीवन पर वस्तुतः गहरा प्रभाव पड़ा है। प्लेटो ने रिपब्लिक की नौवीं पुस्तक के अंत में लिखा है, मेरे विचार में पृथ्वी पर तो ऐसा नगर कहीं भी नहीं है, इसका नमूना स्वर्गलोक में स्थित है। इस समय इसकी सत्ता है या नहीं, इन बातों से इसमें कुछ अंतर नहीं पड़ता। प्लेटो की रचनाएँ स्टेट्समैन या पॉलिटिक्स और लॉज। प्लेटो की सबसे प्रमुख रचना रिपब्लिक ही है। प्लेटो मूलतः एक आदर्शवादी विचारक है और उसने अपने इस आदर्शवाद का प्रतिपादन रिपब्लिक में किया है। प्लेटो ने रिपब्लिक की रचना लगभग 40 वर्ष की आयु में की थी, लेकिन अपने जीवन के उत्तरार्ध में संभवतया उसने ये अनुभव किया कि इस आदर्श राज्य की स्थापना संभवतया पृथ्वी पर कहीं भी संभव नहीं है। अतः वह अपने जीवन के उत्तरार्ध की राजनैतिक रचनाओं, स्टेट्समैन और लॉज में एक यथार्थवादी विचारक के रूप में सामने आता है। रिपब्लिक और लॉज में सबसे प्रमुख अंतर यह है कि रिपब्लिक में प्लेटो ने साक्षात विवेक की प्रतिरूप दार्शनिक राजा के असीमित शासन का प्रतिपादन किया है। इस आदर्श राज्य में विधि की सर्वोच्चता को अस्वीकार करते हुए दार्शनिक राजा की सर्वोच्चता का प्रतिपादन किया गया है, लेकिन स्टेट्समैन और उससे आगे चलकर प्रमुख रूप से लॉज में मानवीय अपूर्णताओं को दृष्टि में रखते हुए विधि की सर्वोच्चता के सिद्धांत को स्वीकार किया गया है। प्लेटो रिपब्लिक में अतिवादी है, लॉज में मध्यम मार्गी। प्लेटो के प्रमुख शिष्य अरस्तु पर लॉज का ही प्रभाव पड़ा है, रिपब्लिक का नहीं। लेकिन इस संपूर्ण प्रसंग में महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि प्लेटो यथार्थवादी मार्ग अर्थात राज्य में विधि की सर्वोच्चता के सिद्धांत का प्रतिपादन आधे अधूरे मन से ही कर पाया है। यथार्थवाद के मार्ग पर चलते हुए भी उसकी दृष्टि तो आदर्शवाद और रिपब्लिक में प्रतिपादित आदर्श राज्य पर ही टिकी हुई है। इस प्रकार प्लेटो ने अपने आदर्श राज्य का प्रतिपादन रिपब्लिक में किया है और उप आदर्श राज्य का प्रतिपादन स्टेट्समैन और प्रमुखतया लॉज में। प्लेटो मूलतः एक आदर्शवादी विचारक है और उसे इसी रूप में जाना जाता रहेगा। राजनीतिक चिंतन में प्लेटो की कीर्ति रिपब्लिक और उसके इस आदर्शवादी चिंतन के कारण ही है।
प्लेटो का अनुदाय और महत्व। प्लेटो को एक कल्पनादर्शी विचारक कहकर उसकी आलोचना की जाती है, किंतु वास्तव में प्लेटो एक कल्पनादर्शी विचारक नहीं, वरन आदर्शवादी विचारक है, जिसने अपनी आदर्शवादिता के आधार पर वास्तविकता में सुधार करने की चेष्टा की है। कुछ सीमा तक प्लेटो के विचार काल्पनिक हैं। रिपब्लिक में चित्रित आदर्श राज्य के संबंध में ये स्वयं कहता है कि इस प्रकार का आदर्श राज्य तो स्वर्ग में ही संभव है, पृथ्वी पर नहीं। किंतु इस संबंध में हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि आदर्श राज्य के चित्रण में उसके द्वारा एक ऐसा प्रतीक खड़ा किया गया है, जैसा कि राज्य को वास्तव में होना चाहिए। उसका कार्य विद्यमान राज्य व्यवस्था में सुधार और उनके गुणों के मापदंड के लिए एक आदर्श की स्थापना करना मात्र है, अपने आदर्श की व्यवहारिकता पर विचार करना नहीं। प्लेटो एक आदर्शवादी और इसके साथ ही एक व्यवहारिक दार्शनिक है। पृष्ठ संख्या 22 प्लेटो के राजदर्शन में कुछ अमरत्व के तत्व हैं। राजनीतिक चिंतन को प्लेटो के अनुदाय और महत्व का अध्ययन निम्न रूपों में किया जा सकता है। पहला, प्लेटो का न्याय सिद्धांत। प्लेटो के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को उसका उचित अंश प्राप्त होना ही न्याय है। ये एक सही सिद्धांत है और कोई भी श्रेष्ठ समाज इसी पर आधारित हो सकता है। दूसरा, कार्यात्मक विशेषीकरण का सिद्धांत। न्याय की धारणा से ही संबंधित कार्यात्मक विशेषीकरण का सिद्धांत है, जिसका अनुसार प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा केवल एक ही ऐसा कार्य किया जाना चाहिए जिसे करने के लिए वह सर्वाधिक उपयुक्त हो। इस धारणा को अपनाकर ही समाज में व्यवस्था और श्रेष्ठता को प्राप्त किया जा सकता है। तीसरा, बुद्धि का शासन। प्लेटो का ये विचार कि शासन का कार्य सर्वाधिक बुद्धिमान व्यक्तियों द्वारा ही किया जाना चाहिए और शासन के क्षेत्र में गुण तथा योग्यता को सर्वोच्च महत्व प्राप्त होना चाहिए। एक सार्वलौकिक सत्य है जिसे अपनाने में ही मानवता का कल्याण निहित है। चार, स्त्री पुरुष की समानता। प्लेटो नारी जाति को मुक्ति प्रदान करना और उसे राज्य की सेवा में लगाना चाहता है। ये न केवल एक श्रेष्ठ वरन व्यवहारिक विचार है। वर्तमान में विश्व के सभी प्रगतिशील देशों में हज़ारों स्त्रियाँ सार्वजनिक क्षेत्र में कार्य कर रही हैं। पाँच, संपत्ति के साम्यवाद का विचार। यद्यपि प्लेटो के संपत्ति के साम्यवाद के विचार को भूतकाल में नहीं अपनाया जा सका और इसे एक काल्पनिक विचार समझा गया, किंतु आधुनिक काल में विश्व के कुछ देशों द्वारा संपत्ति के साम्यवाद के विचार को अपनाया गया है। इसे प्लेटो की दूरदर्शिता ही कहा जाना चाहिए कि वे धनी और निर्धन के भेद को कम करने पर बार बार बल देता है। प्लेटो राजनीतिक दर्शन के इतिहास में सर्वाधिक प्रभावशाली दार्शनिक है। वे एक यूनानी विचारक मात्र नहीं है और न ही उसके विचार देश और काल की सीमाओं में आबद्ध हैं।
वे आज समस्त विश्व के राजदर्शन का आधार बने हुए हैं। सर थॉमस मूर की रचना यूटोपिया में तो रिपब्लिक का प्रभाव लक्षित होता ही है। सिसरो की डी रिपब्लिका में भी प्लेटो की इस रचना का उल्लेख मिलता है। सेंट ऑगस्टाइन ने रिपब्लिक की सहायता से ही देवी राज्य की कल्पना को चित्रित किया है और मध्य युग में भी प्लेटो के विचारों का प्रभाव देखा जा सकता है। दांते की डी मोनार्किया बहुत अंशों में प्लेटो से प्रभावित है और आधुनिक विचारकों में रूसो और हीगल पर उसका सर्वाधिक प्रभाव देखा जा सकता है। वास्तव में प्लेटो को एक साथ ही क्रांतिकारी, आदर्शवादी और समाजवादी विचारधारा का जनक कहा जा सकता है। उसकी रचना रिपब्लिक यदि आदर्श का प्रतिनिधित्व करती है तो लॉज यथार्थ और वास्तविकता का। प्लेटो के अनुदाय के संबंध में डॉक्टर विश्वनाथ प्रसाद वर्मा लिखते हैं, यूरोपीय चिंतन के इतिहास में उसका इतना व्यापक प्रभाव रहा है कि वह निरा व्यक्ति न होकर एक परंपरा और प्रतीक के रूप में हमारे सामने आता है। आध्यात्मिक और नैतिक वैशिष्ट्य की जो परंपरा उसने प्रतिपादित की है, वह उसे शंकराचार्य दांते और कांट की श्रेणी में स्थान दिलाती है। Footnote one, doctor Vishwanath Prasad Sharma, पाश्चात्य राजनीतिक विचारधारा का इतिहास। नोट कंप्लीटेड। मैक्सी ने इन शब्दों में प्लेटो की महत्ता को आंकने का प्रयत्न किया है। उनकी रचनाएँ 24 शताब्दियाँ बीत जाने के बाद आज भी आदर के साथ पढ़ी जाती हैं। इनसे प्रेरणा ग्रहण की जाती है और इनके आधार पर अपने मतों की पुष्टि की जाती है। किसी विचारक की अमरता और महत्ता का इससे अधिक प्रबल प्रमाण नहीं मिल सकता है। Footnote two, Maxey, political philosophies, page 54 to 55, note completed. Plato के अनुदाय का अनुमान इस बात से लगाया जा सकता है कि कैटलिन ने उसे दर्शन का pope, the pope of philosophy कहा है और एमसन कहते हैं कि प्लेटो दर्शन है और दर्शन प्लेटो है। Footnote three, Plato is philosophy and philosophy is Plato. Note completed. ज्ञान के क्षेत्र में इससे बड़ा अनुदाय और इससे श्रेष्ठ शब्दावली और क्या हो सकती है? पृष्ठ संख्या तेईस। प्रश्न, निबंधात्मक प्रश्न। पहला, प्लेटो के न्याय सिद्धांत की आलोचनात्मक परीक्षा कीजिए। दूसरा, प्लेटो की शिक्षा योजना का वर्णन कीजिए, क्या ये आधुनिक युग के लिए उपयुक्त है? तीसरा, न्याय की धारणा प्लेटो के राजनैतिक दर्शन का महत्वपूर्ण पहलू है, विवेचना कीजिए।
चार, प्लेटो के साम्यवाद संबंधी विचारों का वर्णन कीजिए। प्लेटो के साम्यवाद और आधुनिक साम्यवाद में क्या अंतर है, समझाइए। पाँच, द रिपब्लिक राजनीति शास्त्र का ग्रंथ नहीं, वरन शिक्षा पर कभी भी लिखा गया सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है। रूसो, इस कथन की व्याख्या कीजिए। छह, प्लेटो का साम्यवाद क्या है, इसके गुण दोष क्या हैं? सात, प्लेटो के शिक्षा सिद्धांतों का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। आठ, प्लेटो के आदर्श राज्य के सिद्धांत की आलोचनात्मक विवेचना कीजिए। नौ, प्लेटो के संपत्ति एवं परिवार संबंधी साम्यवादी विचारों का आलोचनात्मक वर्णन कीजिए। दस, प्लेटो के आदर्श राज्य का परीक्षण कीजिए, ये कहाँ तक व्यवहारिक है? लघु उत्तरात्मक प्रश्न। पहला, रिपब्लिक की विषय वस्तु पर प्रकाश डालिए। दूसरा, प्लेटो के न्याय सिद्धांत की तीन प्रमुख बातें बतलाइए। तीसरा, क्या प्लेटो के न्याय सिद्धांत को आज की परिस्थितियों में उचित सिद्धांत कहा जा सकता है? चार, प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत की प्रमुख बातें क्या हैं? पाँच, प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत की आलोचना कीजिए। छह, प्लेटो ने संपत्ति विषयक साम्यवाद का प्रतिपादन किन आधारों पर किया है? सात, प्लेटो ने परिवार विषयक साम्यवाद का प्रतिपादन किन आधारों पर किया है? आठ, प्लेटो के साम्यवाद का आधुनिक साम्यवाद से अंतर स्पष्ट कीजिए। नौ, प्लेटो का दार्शनिक राजा किन नियमों से बंधा हुआ है? दस, क्या दार्शनिक राजा के शासन से निरंकुश शासन का मार्ग प्रशस्त होता है? ग्यारह, प्लेटो के आदर्श राज्य की चार प्रमुख विशेषताएँ बतलाइए। बारह, क्या प्लेटो का आदर्श राज्य काल्पनिक है? तेरह, प्लेटो द्वारा अपनी पुस्तक लॉज में प्रतिपादित आदर्श राज्य के सिद्धांत की विवेचना कीजिए। चौदह, क्या प्लेटो फांसीवादी विचारक है? और पंद्रह, प्लेटो के राजदर्शन में अमरत्व के तत्वों की विवेचना कीजिए। बहुविकल्पीय प्रश्न। पहला, प्लेटो द्वारा लिखित प्रमुख ग्रंथ का नाम है अ पॉलिटिक्स, बा प्रिंस, सा रिपब्लिक, द लेवायथन। उत्तर है सा रिपब्लिक। दूसरा, प्लेटो के गुरु का क्या नाम था? अ होमर, बा डायनोसियस, सा सुकरात, द अरस्तु। उत्तर है सा सुकरात। तीसरा, रिपब्लिक राजनीति शास्त्र का ग्रंथ नहीं, वरन शिक्षा पर कभी भी लिखा गया सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है। ये कथन है अ रूसो का, ब अरस्तु का, सा जे एस मिल का, द बेंथम का।
उत्तर अ, रूसो का। चार, प्लेटो की पुस्तक रिपब्लिक का उपशीर्षक क्या है? अ लॉज, ब कंसर्निंग जस्टिस, स कंसर्निंग लिबर्टी, the statesman. उत्तर है ब कंसर्निंग जस्टिस। पाँच, प्लेटो के साम्यवाद का सिद्धांत है अ लोकतांत्रिक, ब कुलीन तंत्रात्मक, स वैधानिक, द भौतिकतावादी। उत्तर है ब कुलीन तंत्रात्मक। छह, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्लेटो का है? अ, मैं राज्य हूँ। ब, राज्य पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण है। स, राज्य व्यक्ति का वृहत रूप है। द, राज्य व्यक्ति से पूर्व का संगठन है। उत्तर है स, राज्य व्यक्ति का वृहत रूप है। सात, प्लेटो का वास्तविक नाम है अ अ अरिस्तोक्लीस, ब टर्गोस्टोन, स एंटीफोन या द एल्सीडेमस। उत्तर है अ अरिस्तोक्लीस। आठ, प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत की प्रमुख विशेषता है। अ राज्य द्वारा नियंत्रित अनिवार्य शिक्षा, ब स्त्री पुरुष दोनों के लिए शिक्षा, स शिक्षा का उद्देश्य व्यक्ति का सर्वांगीण विकास या द उपयुक्त सभी। उत्तर द उपयुक्त सभी। पृष्ठ संख्या चौबीस। नौ, प्लेटो ने समाज को कौन से तीन वर्गों में बांटा है? अ शासक, सैनिक और उत्पादक वर्ग, ब कृषक, व्यापारी और सैनिक वर्ग, स सामंत, पुरोहित और मजदूर वर्ग, द शासक, कृषक और मजदूर वर्ग। उत्तर है अ शासक, सैनिक और उत्पादक वर्ग। दस, शक्तिशाली का हित साधन ही न्याय है, ये कथन किसका है? आ प्लेटो, ब थ्रेसीमेकस, स पॉलीमाकस या द ग्लाउकन। उत्तर है ब थ्रेसीमेकस। ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन सी प्लेटो के न्याय सिद्धांत की विशेषता नहीं है? अ कार्य विशिष्टता का सिद्धांत, ब नैतिक सिद्धांत, स दार्शनिक शासक या द न्याय कृत्रिम है। उत्तर है द न्याय कृत्रिम है। बारह, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने प्लेटो के आदर्श राज्य को प्रबुद्ध निरंकुशवाद की संज्ञा दी है? अ बार्कर, ब लास्की, स अरस्तु, द रूसो। उत्तर है अ बार्कर। तेरह, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? अ प्लेटोवाद आदर्शवाद है, फांसीवाद यथार्थवाद है। ब प्लेटोवाद नैतिकतावाद है, फांसीवाद अनैतिकतावाद है। सा प्लेटोवाद विवेकवाद है, फांसीवाद विवेक विरोधी दर्शन है। द प्लेटो की विचारधारा युद्धवादी है, फांसीवाद शांतिवादी है। उत्तर है द प्लेटो की विचारधारा युद्धवादी है, फांसीवाद शांतिवादी है। चौदह, प्लेटो की शिक्षा पद्धति अ केवल एथेंस की पद्धति से प्रभावित थी, ब केवल स्पार्टा की पद्धति से प्रभावित थी, स एथेंस एवं स्पार्टा की शिक्षा पद्धतियों के गुणों का समन्वय किया है, द दोनों से बिल्कुल अप्रभावित थी। उत्तर है स एथेंस एवं स्पार्टा की शिक्षा पद्धतियों के गुणों का समन्वय किया है। पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सी प्लेटो के आदर्श राज्य की विशेषता नहीं है? अ, दार्शनिकों का शासन, ब, न्याय पर आधारित राज्य, स, स्त्री पुरुषों को समान अधिकार, द, शिक्षा देना परिवार का दायित्व। उत्तर है द, शिक्षा देना परिवार का दायित्व। सोलह, प्लेटो ने अपनी किस पुस्तक में उप आदर्श राज्य की विवेचना की है? अ, रिपब्लिक, ब, लॉज, सा लेवायथन, द दी इमाइल। उत्तर है ब, लॉज। सत्रह, प्लेटो की अकादमी में किस विषय के अध्ययन पर सर्वाधिक बल दिया गया था? अ, ज्यामिति, ब, राजनीतिक दर्शन, स, समाजशास्त्र, द, साहित्य। उत्तर है अ, ज्यामिति। और अठारह, प्लेटो की साम्यवादी व्यवस्था किस वर्ग के लिए है? अ, केवल शासक वर्ग के लिए, ब, केवल सैनिक वर्ग के लिए, स, केवल शासक एवं सैनिक वर्ग के लिए और द, सभी नागरिकों के लिए। उत्तर है स, केवल शासक एवं सैनिक वर्ग के लिए। अध्याय एक समाप्त। पृष्ठ संख्या पच्चीस।